Hello dear students, welcome back to the channel. मैं आपकी Accountancy एजुकेटर अंबिका सिंह आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ Magnet Brains पर, एक ऐसा प्लेटफॉर्म जहां आपको मिलता है 100% फ्री एंड क्वालिटी एजुकेशन। और यदि आप इंग्लिश मीडियम स्टूडेंट्स हैं तो आपको कोर्सेज मिल जाएंगे from class KG to class 12th। और इसके साथ साथ हमारा हिंदी मीडियम चैनल भी है जहां हम आपको हिंदी मीडियम कोर्सेज प्रोवाइड कराते हैं from class 6 to class 12। Complete course आपको दिया जाता है और इसके साथ में हम आपको प्रैक्टिस क्वेश्चंस भी प्रोवाइड कराते हैं। यदि cbse बोर्ड के स्टूडेंट्स हैं तो आपको cbse बोर्ड के कोर्सेज भी मिल जाएंगे और हम अदर स्टेट बोर्ड्स के कोर्सेज को भी कवर करते हैं जैसे कि दिल्ली, बिहार, यूपी, एमपी, राजस्थान बोर्ड। तो माय डियर स्टूडेंट्स, बस आपको Magnet Brains से जुड़े रहना है, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना है सो दैट आपकी लर्निंग और भी ज़्यादा इन्हांस हो सके। तो चलिए स्टूडेंट्स, आज की क्लास को स्टार्ट करते हैं। और एक और इम्पॉर्टेंट चीज़ कि यदि आपको ई बुक्स या E-Notes का बेनिफिट लेना है तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, आप वहां जाकर आराम से चेक कर सकते हैं। So dear students, as you know, हमारा Chapter 1 कंप्लीट हो चुका है, लेकिन अभी हम क्या कर रहे हैं, कुछ क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कर रहे हैं, राइट। ऑलरेडी हम बहुत सारे क्वेश्चन सॉल्व कर चुके हैं। आई होप आप लोगों को अब बहुत अच्छे से प्रैक्टिस हो गई होगी कि Chapter नंबर, जो Chapter 1 है उसमें कैसे क्वेश्चंस हैं आपके, किस तरीके से सॉल्व करना है। आई होप आपको सब कुछ क्लियर हो गया होगा। अब हम जो बेसिकली कर रहे हैं, हमारी जो प्रीवियस क्लास थी वहाँ पर भी हमने मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस किए थे जिसे आपको सॉल्व करना है, 100% करके जाना है, क्योंकि वो एग्जाम वाले थे, प्रीवियस ईयर्स के थे, सैम्पल पेपर से मैंने लिए थे, तो वो मोस्ट इंपॉर्टेंट थे, उसको स्किप आपको बिल्कुल भी नहीं करना है। सेम वही उसी क्लास को आज, अ, सेकेंड पार्ट में लेकर आई हूँ, जो आपको हम पढ़ेंगे क्या, most important question Chapter 1 से ही रिलेटेड आपके लिए लेकर आई हूँ मैं, ठीक है। प्रीवियस क्लास में भी हमने कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखे थे, आज की क्लास में भी और ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को हम प्रैक्टिस करेंगे। तो जल्दी से अपनी नोटबुक्स रेडी कर लीजिए क्योंकि क्वेश्चन सॉल्व करने की बारी आई है और आपको मेरे साथ में मिलकर क्वेश्चन सॉल्व करना है, राइट। कैलकुलेशंस भी करनी है, सॉल्व भी करना है। यहाँ पे मैं लगाने वाली हूँ क्वेश्चन नंबर 1। जल्दी से कॉपीज रेडी कर लीजिए, देखते हैं क्वेश्चन नंबर 1 क्या है। और क्लास स्टार्ट करूँ, क्वेश्चन स्टार्ट करूँ, उससे पहले जल्दी से क्लास को क्या करना है, लाइक करना है, शेयर करना है। और यदि अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से सब्सक्राइब कर लो। और चलिए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास को। क्वेश्चन नंबर 4 से स्टार्ट करेंगे। जो हमारे प्रीवियस 3 क्वेश्चन थे वो हमारी प्रीवियस क्लास में हो चुके हैं। यदि मिस कर दिया है तो अभी भी टाइम है भाई, वापस से जाके देख लो क्योंकि इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जरूर प्रैक्टिस करनी है आपको। तो चलिए आज का क्वेश्चन लगा लेते हैं फटाक से। क्वेश्चन नंबर 4 काफी बड़ा क्वेश्चन है आपका, आपको पूरा रीड करना है, समझना है क्वेश्चन में क्या बोल रहा है, उसके बाद क्या करना है, सॉल्व करना है। तो चलिए क्वेश्चन को रीड कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 4 आपसे कह रहा है कि Aditi, Bobby and Krish were partner in a firm sharing profit and loss in the ratio of five is to three is to two. भाई तीन पार्टनर्स हैं एक फर्म में, ठीक है, एक पार्टनरशिप फर्म है, उसमें तीन पार्टनर्स हैं। सपोज करो ए, बी एंड के, ये तीन पार्टनर्स हैं और इनका जो शेयरिंग है प्रॉफिट में वो रेशो दिया है five is to three is to two. Their capital were 5 lakh, 4 lakh and 2 lakh. उनकी कैपिटल भी आपको दे के रखी है, तीनों ही पार्टनर्स की कैपिटल आपको दे के रखी है।
तो partnership deed provide the following. अब partnership डीड में कुछ आपको डिटेल्स दे के रखिए, कुछ एग्रीमेंट्स दे के रखिए, सब आपको रीड करना है वन बाय वन और देखना है कि ये क्वेश्चन आपसे क्या कह रहा है। देखो बच्चों, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है cbse 2023, जस्ट प्रीवियस ईयर का ही ये क्वेश्चन है। इसको यदि स्किप कर दिया ना तो, तो बहुत बड़ी गलती हो गई, ठीक है। तो इसको प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन को हमेशा प्रैक्टिस करके रखा करो, भले एज इट इज तो आएगा नहीं, लेकिन पैटर्न और आप कह सकते हो एक जो लेवल होता है क्वेश्चन का वो आपको समझ आ जाएगा कि भाई इस लेवल के क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। तो जल्दी से बस स्टार्ट करते हैं। इन्फॉर्मेशन क्या देके रखी है आपको, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल बोल के रखा है कितना, 10% का। इंटरेस्ट ऑन ड्रॉइंग बोल के रखा है आपको 6% का। Interest on partner loan to the firm, है ना, partner loan to the firm मतलब पार्टनर ने जो लोन फर्म को दिया है उस पर कितना इंटरेस्ट है, 9%, यही है ना, interest on partners loan to the firm, right. 6% लेके रखा है ड्यूरिंग द ईयर, आपको साल में बोल के रखा है। Aditi had withdrawn 60,000 and Bobby 15,000, इनकी ड्राइंग देके रखी है, एक ने करी है 60,000 की और बी ने की है 50,000 की ऑन फर्स्ट सितंबर। देखो भाई फर्स्ट सितंबर की बात कर रहा है ना, मिड मतलब ईयर के बीच की बात कर रहा है, पहले या लास्ट की बात नहीं कर रहा है, सितंबर की बात कर रहा है। क्या बोल रहा है, Krish had given a loan, Krish ने लोन दिया फर्म को, क्या दिया, लोन दिया, कितने का दिया, 40,000 का दिया, ठीक है। आपको बोला है pass general entry, pass necessary general entry in the books of the firm of the following transaction. अब ये ट्रांजैक्शन आपको दिए हैं तीन, इनके बेसिस पे आपको क्या करनी है, जनरल एंट्री करनी है, राइट। पहला इंफॉर्मेशन या क्या दी है जिस पे आपको जनरल एंट्री करनी है, वो बोला है allowing interest on Bobby capital. सबसे पहले बॉबी को कैपिटल पे आपको क्या देना है, इंटरेस्ट देना है और उसकी एंट्री करनी है, है ना। क्वेश्चन में आपको जनरल एंट्री का क्वेश्चन है, देखो इतना बड़ा क्वेश्चन है और पूछा क्या है, जनरल एंट्री पूछी है। इंटरेस्ट ऑन बॉबी कैपिटल की पहली एंट्री करनी है, फिर आपको क्या करना है, charging interest on Aditi drawing. Aditi ने जो ड्राइंग की है उसकी आपको एंट्री करना है, उस पर जो इंटरेस्ट चार्ज होगा, उसने ड्राइंग करी उस पर फर्म इंटरेस्ट चार्ज करेगी, तो उसकी आपको जनरल एंट्री करनी है। एंड देन लास्ट आपको क्या करना है, providing interest on Krish loan to the firm. भाई क्रिश ने जो फर्म को लोन दिया है, फर्म उसको जो इंटरेस्ट देगी उसकी भी आपको जनरल एंट्री करनी है। तीन एंट्रीज बोलिए भाई, तीन एंट्री बोलिए, तीनों एंट्री फटाफट हम कर देंगे। और लास्ट में क्या बोला है, also pass transfer entries in the profit and loss account, profit and loss appropriation account as the case may be. और आपसे बोला है, जैसा कि आपको पता है हम जब भी कोई एंट्री करते हैं उसके बाद उसकी ट्रांसफर एंट्री भी करते हैं, है ना। जो अमाउंट होता है वो या तो प्रॉफिट एंड लॉस में जाता है या प्रॉफिट एंड लॉस अप्रोप्रिएशन में जाता है। तो इन तीनों के एंट्री तो हम करेंगे ही, इसके साथ साथ जो ट्रांसफर एंट्री है जो कहाँ होते हैं अमाउंट ट्रांसफर, या तो प्रॉफिट एंड लॉस में होते हैं या फिर प्रॉफिट एंड लॉस अप्रोप्रिएशन में होते हैं। तो इस हिसाब से भी आपको पूरी एंट्रीज करनी है। क्वेश्चन समझ आ गया, इन्फॉर्मेशन दी है, फटाफट आप यहाँ पे कैलकुलेट कर सकते हो, वैल्यूज निकाल सकते हो और इन तीनों चीजों की एंट्री करनी है अलॉन्ग विद ये अकाउंट्स की भी जो ट्रांसफर करोगे उसमें भी आपको जो प्रॉफिट एंड लॉस या फिर जो प्रॉफिट एंड लॉस अप्रोप्रिएशन में जो अमाउंट ट्रांसफर होता है उसकी भी एंट्री करेंगे। क्वेश्चन समझ आ गया, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जनरल एंट्रीज से। तो चलिए स्टार्ट कर देते हैं जनरल एंट्रीज करना फटाफट। सबसे पहले तो कैलकुलेशन लगेगा, है ना। चलो तो हम पहले तो जनरल जब हम करते हैं तो टेबल बना लेते हैं भाई, चलो टेबल बना लो जल्दी से अपनी कॉपीज में। कैसा बनता है जनरल का फॉर्मेट, डेट, पर्टिकुलर, एलएफ और डेबिट और क्रेडिट का कॉलम बन गया, सबका रेडी हो गया। चलो बढ़िया है। सबसे पहले क्या की एंट्री बोलिए, देख लो भाई एक बार। अ, सबसे पहले आपको बोला है allowing interest on Bobby capital. Bobby की कैपिटल पे इंटरेस्ट, कितना इंटरेस्ट होगा भाई? बॉबी की कैपिटल देख लो कितनी दी है, चार हजार दी है, है ना। बॉबी जो पार्टनर है उसकी चार हजार कैपिटल है, चार हजार पे इंटरेस्ट आपको टेन परसेंट का देना है। सिंपल कितना जाएगा भाई, दस परसेंट देना है, इट मीन्स एक जीरो हटा दोगे तो चालीस हजार, चालीस हजार इंटरेस्ट आ जाएगा। तो चलो इसकी एंट्री हम कर देते हैं, चालीस हजार की एंट्री कर देते हैं। अब देखो interest on capital, interest on capital आप प्रॉफिट एंड लॉस में किस किस साइड पे शो करते हो, ऐसे प्रॉफिट एंड लॉस बनाते हो इस तरीके से। सपोज कर लो छोटा सा एक कॉलम है आपका प्रॉफिट एंड लॉस का, इस तरीके से बनाते हो तो कहाँ दिखाते हो interest on capital, debit side पे, राइट, डेबिट साइड पे दिखाते हो। तो इसकी एंट्री भी हम किस साइड पे करेंगे, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल की डेबिट साइड पे। तो चलो कर देते हैं फटाफट, आ जाइए, बन गया सबका table, right, table is ready. चलिए सबसे पहले एंट्री बताइए, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल जैसे कि आपको पता ही है, डेट, डेट का कुछ स्पेसिफिकली हमको नहीं दिया, हम वन टू थ्री करके भी लिख सकते हैं, ठीक है। तो सबसे पहली एंट्री क्या हो जाएगी, इंटरेस्ट, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल, किसकी कैपिटल स्पेसिफिकली, बॉबी की, ठीक है, B capital, B capital account को क्या कर रहे हैं, डेबिट, क्योंकि interest on capital debit side देते हैं इसलिए इस पर्टिकुलर चीज को हम कहाँ लिखेंगे, इंटरेस्ट ऑन बी कैपिटल को डेबिट साइड पे लिखेंगे। क्लियर, समझ गए। अब टू किसमें करेंगे हम यहाँ पे, टू बॉबी कैपिटल अकाउंट। भाई इंटरेस्ट दे रहे हैं बॉबी को तो किसमें दे रहे हैं भाई, उसके कैपिटल अकाउंट में ही तो दे रहे हैं, तो इसको क्रेडिट कर देंगे, ठीक है। Interest on capital debit side देते हैं, पीएनएल में इसको डेबिट कर दिया। कहाँ देते हैं, पार्टनर के कैपिटल अकाउंट में देते हैं, इसलिए बी का कैपिटल अकाउंट। अमाउंट इंटरेस्ट हमने कितना निकाला बताओ अभी, चार लाख कैपिटल थी, दस परसेंट इंटरेस्ट देना था, चालीस हजार हो गया, ठीक है। चलो चालीस हजार लिख दो, चालीस एंड चालीस, समझ आ गई। पहली एंट्री सिंपल सी, कोई इसमें नई चीज नहीं है, ठीक है। अब देख लो ये पहली एंट्री थी, अब देख लो दूसरी। अब भैया इसमें आपको नरेशन भी लिखना है, नरेशन आपका होमवर्क है, है ना। जनरल एंट्री में नरेशन लिखते हैं ना, क्या लिखोगे इसमें, being interest on capital is paid to partner B, यही नरेशन आएगा सिंपल सा, आपको लिखना है, ये आपका होमवर्क है, ठीक है। एंट्रीज मैं करवा रही हूँ, होमवर्क है आपका, आपको नरेशन लिखना है। क्या लिखोगे, being interest on capital paid to partner B, ठीक है, समझ गए, ये आप नरेशन लिख देना। अब देखो सेकंड एंट्री क्या करनी है, charging interest on Aditi drawing. Aditi ने जो ड्राइंग करी है उस पर आपको क्या करना है, इंटरेस्ट चार्ज करना है। कितना चार्ज करना है देख लो भाई, नौ परसेंट, है ना, यही बोला है ना। अच्छा ये तो लोन है, सॉरी, इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग छह परसेंट बोली है। छह percent interest on drawing firm क्या करेगी, चार्ज करेगी, किससे करेगी, अदिति से करेगी। तो भाई आप कैलकुलेट कर लो, ठीक है, कैलकुलेट कर लो। आपको दी है सिक्सटी थाउजेंड, देखो मैं बता देती हूँ आपको छोटा सा इसका कैलकुलेशन, चलो यही बता देती हूँ, चलो अच्छा कोई नहीं, आप उसको वर्किंग नोट में दिखा देते हैं। कैसे दिखाओगे, सिक्सटी थाउजेंड दी थी उसकी जो ड्राइंग थी वो सिक्सटी थाउजेंड थी और उस पर छह परसेंट इंटरेस्ट देना था। चलो ये तो समझ आ गया। लेकिन आपको पता है जब हम ड्राइंग करते हैं तो तीन कंडीशन होती है, बीइंग, आप कह सकते हो मंथ के बिगनिंग में, मंथ के एंड में या मंथ के मिडिल में। क्वेश्चन में ऐसा कुछ नहीं कहा, तो हम क्या मान के चलते हैं कि जो ड्राइंग हुई है वो मंथ के मिडिल में हुई है, और जब मिडिल में होती है तो कितना एवरेज पीरियड देते हैं, सिक्स मंथ का एवरेज पीरियड। तो क्या कर देंगे, सिक्स मंथ का एवरेज पीरियड देंगे, तो six divided by total month, आपको पता ही है भाई साल में बारह महीने होते हैं, ये तो सबको पता है, बच्चा बच्चा भी जानता है। तो चलो इसको फटाक से कैलकुलेट कर दो और बता दो इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग कितना आएगा, कर दो भाई कैलकुलेट। चलो काटा पीटी कर दो यहाँ पे जरा, ये जीरो से ये जीरो कैंसिल, ये सिक्स, ये टू टाइम्स, ये टू वन जा टू, टू थ्री जा सिक्स। अब कर दो इसको मल्टीप्लाई, कितना आंसर आ जाएगा, कर दो मल्टीप्लाई, कितना आ जाएगा, अठारह सौ आ जाएगा, है ना। ठीक है मैम आ गया। ये क्या आ गया, इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग। अब इसकी एंट्री कर दो, है ना, इसकी एंट्री हम टेबल में कर देंगे। चलो हमारा जनरल एंट्री वाली टेबल निकाल लेते हैं। ये आ गई हमारी टेबल, इसमें कर दो क्या एंट्री, क्या एंट्री हो जाएगी, आपको पता ही है कि जो इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग होता है, इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग जब हम बनाते हैं ना हमारा क्या प्रॉफिट एंड लॉस इस तरीके का, तो जो इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग होता है वो कहाँ देते हैं, interest on drawing credit side देते हैं, ठीक है, interest on drawing credit side देते हैं। तो ये जो क्रेडिट साइड हमारा, जो हम इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग देंगे उसको क्रेडिट साइड पर रिकॉर्ड करेंगे, कहाँ पर, ये जो हम बना रहे हैं ना जनरल, यहाँ पर, ठीक है। चलो कैसे देंगे, किस पार्टनर को देना है हमें, पार्टनर कौन था इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग लेने वाला जिस पर हम चार्ज कर रहे हैं, अदिति, राइट। तो अदिति के कैपिटल अकाउंट में ए कैपिटल अकाउंट डेबिट करेंगे to interest on drawing account, to interest on drawing account. Clear? Interest on drawing को क्या करते हैं, क्रेडिट करते हैं, इसलिए हमने इसको कहाँ पे शो किया, क्रेडिट साइड पे शो किया, और अदिति के कैपिटल अकाउंट में देंगे इसलिए इसको डेबिट साइड शो किया। अमाउंट हमने अभी निकाला अठारह सौ आया था, लिख दो भाई यहाँ पे अठारह सौ। क्लियर? दूसरी एंट्री समझ आ गई, सिंपल सी थी, राइट, समझ आ गई। चलो भाई थर्ड वाली देख लो। थर्ड क्या बोल रहा है, providing interest on Krish loan to the firm. मतलब कृष्ण ने, कृष्ण ने जो लोन दिया है, क्रिश का लोन कहाँ है भाई, क्रिश कहा गया भाई लोन, ये दिया है शायद अदिति का, ये हो गया, ये रहा। Krish had given a loan, Krish ने चालीस हजार का लोन दिया है ना, चालीस हजार का लोन दिया और इंटरेस्ट कितना आप, अ, उसको दे रहे हो, नौ परसेंट का, नौ परसेंट का इंटरेस्ट दे रहे हो। लेकिन my dear students जो लोन दिया है वो कब दिया है, सितंबर में दिया है। तो कितने महीने का इंटरेस्ट दोगे भाई, साल भर का तो दोगे नहीं क्योंकि लोन सितंबर, सितंबर में दिया है। तो कितने महीने हो गए, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च, कितने हो गए, सात महीने हो गए। तो इंटरेस्ट भी सिर्फ सात महीने का मिलेगा। तो कैलकुलेट कर दो भाई, चालीस हजार का नौ परसेंट निकाल लो और कितने महीने का, सात महीने का निकाल लो, जरा फटाक से निकाल लो। चलो मैं भी आपको बता देती हूँ निकाल के वर्किंग नोट में। चालीस हजार बोला है, चालीस हजार है, नौ परसेंट का इंटरेस्ट देना है, लेकिन सितंबर के लिए ही देना, मतलब सितंबर से मार्च तक देना, it mean सात महीने। अब निकाल दो भाई, कर दो आप जरा कैलकुलेशन फटाक से, ये चला जाएगा आपके थ्री के टेबल से, ठीक है, ये फोर आ गया, ये फोर वन is four, ये हो जाएगा हंड्रेड। कितना आ गया बता दो, कितना आ गया अब ये टोटल आपका, बताइए। मल्टीप्लाई कर दो भाई, हंड्रेड थ्री सेवन सब मल्टीप्लाई कर दो, कितना आ जाएगा भाई, ट्वेंटी वन हंड्रेड, ठीक है, ट्वेंटी वन हंड्रेड आपका आ जाएगा क्या, लोन, ठीक है। अब इसकी एंट्री कर दो, अब इसकी एंट्री कैसे होगी देखो, इक्कीस सौ आया, इसको याद रखो इक्कीस सौ। अब इसकी एंट्री कैसे होगी, जो इंटरेस्ट ऑन लोन होता है उसको हम किस साइड दिखाते हैं बताइए, जो हमारा इंटरेस्ट ऑन लोन होता है उसको हम डेबिट साइड पे दिखाते हैं। जब भी हम लोन पे इंटरेस्ट दे रहे हैं तो वो प्रॉफिट एंड लॉस में होता है, राइट। इंटरेस्ट ऑन लोन का तो हम, अ, जो अप्रोप्रिएशन बनाते हैं उसमें तो कुछ करते नहीं है। तो इसकी एंट्री कैसे हो जाएगी भाई, देख लो इसकी एंट्री नंबर थर्ड। चलिए इसकी एंट्री हमारी कैसी हो जाएगी, interest on Krish loan, interest on Krish loan account debit, ठीक है, किसको दे रहे हैं, टू के कैपिटल, नहीं इसके कैपिटल में नहीं देते भाई, इंटरेस्ट ऑन लोन का हम जो एडजस्टमेंट करते हैं वो कहाँ पे करते हैं बताइए, वो कहाँ पे करते हैं, क्रिश लोन अकाउंट, क्योंकि इसका जो भी रहेगा वो कहाँ पे जाएगा, पूरा हिसाब किताब लोन से रिलेटेड इसके खुद के जो लोन का अकाउंट रहेगा उसमें जाएगा, राइट। समझ गए। अमाउंट हमने अभी निकाला था इक्कीस सौ, ठीक है, अमाउंट जस्ट अभी निकाला ट्वेंटी वन हंड्रेड, क्लियर, समझ गए ना। Interest on Krish loan account और टू के मतलब क्रिश लोन के अकाउंट में इसको क्या कर देंगे, क्रेडिट। क्लियर। तीसरी एंट्री समझ आ गई भाई, अच्छे से देख लो एक बारी।
समझ में आ गई। अब क्या करनी है, तीन तो देखो एंट्री तो हमसे तीन ही बोली थी, मतलब जो चीजें बोली थी वो तीन ही गिवन थी, वन टू एंड थ्री, तीनों हम कर चुके हैं। लेकिन आपसे एक चीज और बोली है कि जब, अ, अमाउंट को आप ट्रांसफर करोगे वो एंट्री भी आपको शो करनी है। तो चलिए हम ट्रांसफर वाली एंट्री भी कर देते हैं। अब देखो ट्रांसफर वाली कैसी होती है, ये जो अमाउंट है इंटरेस्ट ऑन कैपिटल का ये कहाँ जाता है, प्रॉफिट एंड लॉस में जाता है, राइट, प्रॉफिट एंड लॉस में जाता है। अब आपको बस वही करना है, जो अमाउंट ट्रांसफर हो रहा है उसी की आपको एंट्री बतानी है, राइट। तो प्रॉफिट एंड लॉस एप्रोप्रिएशन में जाते हैं, तो चलिए इसको हम दूसरे यहीं से कर देते हैं। चलो यहाँ जगह है, अभी लिख दो यहीं पे फोर्थ वाली एंट्री, एंट्री नंबर फोर, ठीक है, क्या हो जाएगी, profit and loss appropriation account, debit side में जाता है हमारा, क्या डेबिट कर देंगे इसको, टू क्या इंटरेस्ट ऑन कैपिटल। देखो इंटरेस्ट ऑन कैपिटल यहाँ डेबिट साइड लिखा है, लिखा है डेबिट साइड, इसको यहाँ पे क्रेडिट साइड पे लिखना है। जब भी ट्रांसफर वाली एंट्री करो ना, बस यही करना, जो चीजें डेबिट में है उसको यहाँ क्रेडिट में कर देना, जो यहाँ क्रेडिट में है उसको यहाँ डेबिट में कर देना। लेकिन कहाँ ट्रांसफर करना है ये याद रखना, प्रॉफिट एंड लॉस एप्रोप्रिएशन, या फिर जो लोन वगैरह होते हैं वो प्रॉफिट एंड लॉस में जाते हैं, क्योंकि भाई आपको पता है लोन का कोई भी ट्रीटमेंट हम प्रॉफिट एंड लॉस एप्रोप्रिएशन में नहीं करते। लोन को कहाँ ट्रीट करते हैं, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में करते हैं, ठीक है। तो ये profit and loss appropriation account, interest on capital को हमने डेबिट किया था, यहाँ पर हम क्रेडिट कर देंगे to interest on B cap, B capital, ठीक है, interest on B capital, same वही अमाउंट चालीस हजार आ जाएगा, राइट, चालीस हजार आ जाएगा हमारा दोनों साइड। क्लियर, समझ में आ गई नंबर फोर्थ वाली एंट्री। क्या किया हमने, जो चीज हमारी डेबिट साइड पे थी उसको हमने क्रेडिट साइड पे कर दी, कहाँ पर, profit and loss appropriation account में, ठीक है। अब हमारी जो फिफ्थ वाली एंट्री होगी वो कैसे होगी, चलिए फिफ्थ वाली एंट्री देख लेते हैं। अब हम नंबर फिफ्थ, फिफ्थ वाली एंट्री में क्या करना है, हमारी ड्राइंग से रिलेटेड थी, राइट, एक बार चेक कर लेते हैं, ड्राइंग से रिलेटेड थी। अब देखो इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग हमने क्रेडिट साइड पे दिखाया है, अब इसको डेबिट साइड पे दिखा दोगे जब ट्रांसफर वाली एंट्री जो हम कर रहे हैं ना, ये क्रेडिट साइड पे, ठीक है, ये डेबिट है ये क्रेडिट है, ये तो पता ही होगा, है ना, इलेवेंथ में पढ़ा है। तो ये जो क्रेडिट में आप इसको डेबिट कर दो, और जो आप क्रेडिट में क्या करोगे, profit and loss appropriation account, ठीक है। चलो कैसे करना है आइए देख लेते हैं, कहाँ गया भाई हमारा सेकंड वाला, ये रहा। चलो चलो स्टार्ट कर दो। क्या करेंगे सबसे पहले हम प्रॉफिट, अ, इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग को क्या करना है, डेबिट करना है, right, interest on drawing, interest on drawing को डेबिट करना है, क्योंकि पहले हमने क्रेडिट किया था, ट्रांसफर वाली एंट्री में अपोजिट करेंगे, इसको डेबिट कर देंगे। टू कहाँ पे करेंगे, profit and loss appropriation account में करेंगे। क्लियर, समझ गए। अमाउंट कितना दिया था भाई, अठारह सौ दिया था ना, चलो अठारह सौ अमाउंट हमने यहाँ पे लिख दिया। अब बता दो मुझे सिक्स्थ वाली एंट्री, चलो सिक्स्थ वाली एंट्री बता दो, सिक्स्थ वाली कौन सी होगी अब हमारी, बताइए।
सिक्स्थ वाली एंट्री लोन की होगी। आपको पता है लोन कहाँ पे ट्रीट होता है? प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में, ना कि अप्रोप्रिएशन में। तो इसको हम कहाँ पे लिखेंगे? प्रॉफिट, भाई मेरा पीला वाला पेन ले लेती हूँ। हाँ, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में हम क्या करते हैं? लोन का ट्रीटमेंट करते हैं। टू, देखो अब यहाँ समझो क्या किया था हमने, इंटरेस्ट ऑन के को पहले डेबिट किया था, है ना, इंटरेस्ट ऑन के लोन को पहले डेबिट किया था। अब क्या कर दो उल्टा, अब इसको क्रेडिट में कर दो, ठीक है। अब इसको कहाँ पे कर दो? क्रेडिट में कर दो। टू इंटरेस्ट ऑन के लोन कर दिया डेबिट साइड। ये इसको अच्छे से लिख देती हूँ, interest I N T short form, ठीक है। इंटरेस्ट ऑन के लोन कितना दिया था भाई? इक्कीस सौ दिया था मैंने, है ना। अभी हमने कैलकुलेट किया ट्वेंटी वन हंड्रेड ही आया था, यही आया था। एक बार अमाउंट मैं क्रॉस चेक कर लेती हूँ, चलो अमाउंट क्रॉस चेक कर लेते हैं, अठारह सौ और ट्वेंटी वन, है ना। चलो नोट कर लो अब ये सिक्स्थ वाली एंट्री जल्दी से नोट कर लीजिए, ठीक है। एक काम करो स्क्रीनशॉट ही ले लो ना, क्वेश्चन इतना ही था, ठीक है। ये एक बार मैं आपको बता देती हूँ, क्वेश्चन इतना ही था आपका, जस्ट क्या करना था, ये तीन एंट्री करनी थी और इनसे रिलेटेड ट्रांसफर एंट्री करनी थी जो हमने कर दी। समझ गए? ट्रांसफर एंट्री अच्छे से समझ गए। क्वेश्चन इतना ही था, देखो इतना भारी भड़कम सा, इतना लंबा चौड़ा तो क्वेश्चन था, मगर पूछा छोटी सी चीज थी आपसे, जनरल एंट्रीज, क्लियर, और ट्रांसफर वाली जनरल एंट्री। समझ आ गया भाई? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देख लो भाई दो हज़ार तेईस का, ठीक है ना। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, स्किप मत करना, इस, इस टाइप से रिलेटेड और भी जनरल एंट्रीज को प्रैक्टिस करते रहना, राइट। देखो एक बार और मैं आपको थोड़ा सा समझा देती हूँ, यदि आपको नहीं समझ आया है तो हमने क्या किया, इंटरेस्ट ऑन जो कैपिटल दिया उसको हम डेबिट साइड पे रिकॉर्ड करते हैं, दैट इज हमने उसको डेबिट किया। जिस भी पर्टिकुलर पार्टनर को देना है उसको क्या करते हैं, क्रेडिट साइड पे करते हैं। उसके बाद इंटरेस्ट ऑन ड्रॉइंग को हम क्रेडिट साइड देते हैं, इसलिए हमने interest on drawing credit side किया। जिस भी पार्टनर को देना है उसके डेबिट साइड पे रिकॉर्ड किया। फिर उसके बाद आपको पता ही है लोन हम कहाँ पे करेंगे, डेबिट साइड, और जो भी पर्टिकुलर पार्टनर को देंगे उसको क्रेडिट साइड पे करेंगे। फिर हमारी ये तीन एंट्री हो गई, अब इनकी हमने क्या कर दी, ट्रांसफर एंट्री करी। सबसे पहले पहली एंट्री करी इंटरेस्ट ऑन कैपिटल, जो डेबिट साइड था उसको हमने यहाँ क्रेडिट साइड कर दिया, कहाँ पर, प्रॉफिट एंड लॉस एप्रोप्रिएशन में, ठीक है। ये डेबिट साइड पे था, इसको नीचे कर दिया क्रेडिट साइड। फिर अगली एंट्री क्या करी हमने, इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग जो हमने पहले कहाँ लिखा था, क्रेडिट में लिखा था, उसको हमने क्या कर दिया, डेबिट में रिकॉर्ड कर दिया और पीएनएल अप्रोप्रिएशन को कर दिया क्रेडिट। फिर इंटरेस्ट ऑन लोन पहले हमने डेबिट में दिया था, अब क्रेडिट कर दिया और पीएनएल अकाउंट में। भाई यहाँ याद रखना ये चीज पीएनएल अप्रोप्रिएशन में नहीं बल्कि पीएनएल अकाउंट में होगी। क्यों? क्योंकि लोन का कोई भी ट्रीटमेंट अप्रोप्रिएशन में नहीं होता, बल्कि कहाँ होता है, प्रॉफिट एंड लॉस अप्रोप्रिएशन में। क्लियर, समझ आ गया? चलो अब बिना देर किए फटाक से क्या ले लो भाई, स्क्रीनशॉट ले लो। चलो मैं साइड हो जाती हूँ, टेक द स्क्रीनशॉट फास्ट।
डन, ले लिया, चलो सेकंड वाले का भी ले लो। डन, ले लिया, चलो होमवर्क है आपका, इसके नीचे का नरेशन लिखोगे, है ना। ये मैं सोचना मैम ने नहीं करवाया तो जरूरी नहीं होगा, भाई जरूरी है, नरेशन लिखना बहुत जरूरी होता है। हर जगह आपको नीचे एक एक लाइन में नरेशन लिखना है, वो आपका होमवर्क है। क्लियर, समझ आ गया ना। चलो अब बढ़े अगले वाले प्रश्न की ओर, है ना। अगला प्रश्न देख लेते हैं, ये हमारा हो गया है ये अच्छा ये ये भी ले लो। चलो जो हमने वर्किंग नोट किया था, take the screenshot of it also. Done. चलो भाई वर्किंग नोट जरूरी है, क्वेश्चन में दिया था शायद, है ना, क्वेश्चन में साफ दिया था क्या करना है, वर्किंग नोट दिखाना है। चलो नहीं भी दिया तो भी दिखा दो, जरूरी है वर्किंग नोट तो दिखाना, नहीं भी दिया हो तो भी दिखाया करो क्योंकि नंबर मिलते हैं ना। चलो डन हो गया, ओके। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट वाले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर फोर्थ हमारा डन हो गया। अब आ जाओ क्वेश्चन नंबर पांचवे की ओर। फिर से वही लंबा चौड़ा भारी भड़कम सा क्वेश्चन, लेकिन करने में आसान होगा, है ना। ये भी इंपॉर्टेंट है, cbse 2019 का क्वेश्चन है, ठीक है। चलो रीड कर लेते हैं। Naveen, Kadir and Rajesh were partner doing an electronic good business in Uttarakhand, है ना भाई, इतनी सारी इंफॉर्मेशन है, उत्तराखंड में बिजनेस चल रहा है, ठीक है भाई, हमें क्या करना है इससे। चलो क्वेश्चन बोल रहे हैं एन क्यू और आर, एन क्यू आर तीन पार्टनर्स हैं। फिर बोला है after the account of partnership were drawn up and close, it was discovered that interest on capital has been allowed partner 6% for the year ended 31st March and अच्छा दो साल का बोल रहे हैं, दो साल देखो 31 मार्च 2018 और दो हजार, सॉरी 2017 और 2018, है ना, 31 मार्च 2017 को भी और 31 मार्च 2018 को भी, मतलब दो साल की बात हो रही है। दो साल तक इन्होंने क्या किया, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल, देखो इंटरेस्ट ऑन कैपिटल कितना दिया, 6% पे दिया, दो साल तक रेगुलर दिया, है ना, 6% पे। Although there is no provision for interest on capital in the partnership deed, लेकिन ऐसा कुछ पार्टनरशिप में था ही नहीं कि हमको 6% इंटरेस्ट ऑन कैपिटल देना है, पर जबरदस्ती दो साल से 6% इंटरेस्ट ऑन कैपिटल दिए जा रहे हो, राइट। प्रोविजन में कुछ नहीं था, साफ दिया है क्वेश्चन में, प्रोविजन में कोई कोई भी ऐसा कुछ नहीं था, या आपकी पार्टनरशिप डीड में ऐसा कोई प्रोविजन ही नहीं था कि आपको इंटरेस्ट ऑन कैपिटल 6% देनी है, बेवजह ही आपने दे दी दो साल से, एक भी नहीं बल्कि दो साल से, ठीक है, ओके। फिर क्या कहा है, on the other hand Naveen and Kadir were uh, entitled to salary of 3500 and 4000 per quarter respectively. भाई एन और क्यू इनको सैलरी मिल रही है, एक को 3500 की, एक को 4000 की पर क्वार्टर। पर क्वार्टर मतलब चार क्वार्टर, मतलब चार महीने का एक क्वार्टर होता है, उस हिसाब से इनको सैलरी मिल रही है। तो आपको साल भर की निकालनी है, एक क्वार्टर की दी आपको साल भर की निकालनी है। फिर कहा है which has not been taken into consideration, भाई अभी तक इसको दिया ही नहीं, अभी तक इस पे ध्यान ही नहीं दिया, नॉट बीन टेकन, अभी तक इस पे कोई ध्यान ही नहीं दिया है, इनको सैलरी नहीं दी है। दे आर फिक्स्ड कैपिटल, देखो भाई फिक्स्ड कैपिटल है, ठीक है, फिक्स्ड कैपिटल है, इट मीन्स जो भी चीजें हैं या जो भी हम चीजें करेंगे वो पार्टनर के करेंट अकाउंट में ट्रांसफर होंगी। फिक्स्ड कैपिटल दिया है, है ना, बिल्कुल दूरबीन से देख लो कि फिक्स्ड कैपिटल दिया है, राइट। हाँ, फिक्स्ड कैपिटल कितनी दी है, फोर लाख Three lakh sixty thousand and two lakh forty thousand तीनों की कैपिटल है। During the last two years they had share the profit and loss. दो साल की बात है ना, याद रखना, सत्रह और अठारह, दो साल से ये लोग प्रॉफिट जो शेयर कर रहे हैं अलग अलग रेशो में कर रहे हैं। पहले जब 2017 में किया तो कितना किया, फाइव थ्री टू, राइट, और जब 2018 में किया तो कितना किया, three two one. Clear, question समझ आ गया? चलो क्वेश्चन आपसे कह रहा है pass necessary adjusting entries for the above adjustment in the books of the firm on first April 2018, show your working clearly. देखो आ गया ना working clearly, working notes clearly दिखाने हैं और ये जो भी गलतियां हुई हैं अब इसको आपको रेक्टिफिकेशन करना है और लास्ट में आपको एडजस्टमेंट एंट्री करनी है। क्वेश्चन समझ आ गया, एक बार और देख लो, जो जो भी नेसेसरी इंफॉर्मेशन है एक बार आप देख लो, समझ लो क्वेश्चन क्या बोल रहा है क्या नहीं बोल रहा है, सारी चीजें, ठीक है, समझ लिया सबने, देख लिया क्वेश्चन। चलो अब करेंगे, सबसे पहले क्या करेंगे, एडजस्टमेंट टेबल बनाएंगे, है ना, एडजस्टमेंट टेबल बनाएंगे डियर स्टूडेंट्स। और उस एडजस्टमेंट टेबल में सबसे पहले हम क्या करेंगे, जो इंटरेस्ट ऑन कैपिटल इन्होंने गलत दिया है दैट इज सिक्स परसेंट, दो साल से सिक्स परसेंट जो देते जा रहे हैं आपने दे दिया, अब क्या करोगे, पार्टनर से वापस लोगे, है ना। क्या करते, जो भी आपने गलती से चीजें दे दिया वो उनसे वापस लोगे। तो चलो सबसे पहले बना लो क्या, एडजस्टमेंट टेबल। चलो एडजस्टमेंट टेबल कैसी होती है, ऐसी तो नहीं होती, ऐसी होती है, ठीक है। ओके, पार्टनर कौन कौन है भाई, देखो एन क्यू और आर, एन क्यू आर तीन पार्टनर्स हैं, एन क्यू एंड आर। और लास्ट वाला कौन सा होता है भाई, हमारी फर्म का कॉलम होता है, आप सभी जानते हैं। और आप ये भी जानते हैं ये होता है हमारा डेबिट साइड, ये क्रेडिट, है ना, ये डेबिट साइड, ये क्रेडिट साइड, ये डेबिट और ये क्रेडिट, ये तो सभी जानते हैं, है ना। चलिए भाई सबसे पहले क्या करना है, जो आपने गलत इंटरेस्ट दिया है, सबसे पहले तो देखो एक चीज और समझो, आ, वो आप ये समझो कि हमको दो साल की बात कही गई है, है ना। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, पहले साल का देख लेते हैं, क्योंकि दोनों साल के इकट्ठा करेंगे ना तो कंफ्यूजन ज्यादा हो जाएगी। दो साल का बोला है सत्रह और अठारह, दोनों में आप उन्होंने सेम यही गलती की है कि इंटरेस्ट ऑन कैपिटल फालतू में दे दिया और सैलरी अभी तक दी ही नहीं है, दो चीजें गलती करी है। हम लोग सेपरेट सेपरेट रिकॉर्डिंग कर लेते हैं, पहले फर्स्ट ईयर की कर लेते हैं फिर सेकंड ईयर की कर लेंगे। चलो तो यहाँ पे सबसे पहले क्या करो, फर्स्ट ईयर की कर लो, पहले साल, पहले साल क्या किया देख लो, पहले साल इन्होंने क्या किया, wrongly interest on capital, wrongly interest on capital दिया है सिक्स परसेंट पे, ठीक है, गलत इंटरेस्ट ऑन कैपिटल इन्होंने दिया है सिक्स परसेंट पे। अब देख लो भाई इनकी कैपिटल कितनी दी है क्वेश्चन में, four lakh, three lakh sixty thousand and two lakh forty thousand. अब आपको इस पे क्या निकालना है, सिक्स परसेंट निकालना है, निकाल लो। तीनों की कैपिटल दी है, तीनों का जल्दी से आप क्या निकालो, सिक्स परसेंट निकालो। चलो हम वर्किंग नोट में निकाल लेते हैं इनका सिक्स परसेंट।
Interest on capital, interest on capital तीनों ही पार्टनर्स की दिखानी है हमको। चलो कितनी दी है, कहाँ गई भाई, ये रही four lakh, three lakh sixty and two lakh forty. Four lakh, three lakh sixty thousand and two lakh forty thousand, तीनों की कैपिटल आ गई। कितना दे रहे हैं भाई इंटरेस्ट, सिक्स परसेंट का दे रहे हैं। निकाल लो अब इनका सिक्स परसेंट पटाख से, कितना आ रहा है बताइए, कितना परसेंट आएगा इनका। सिंपल आपको क्या करना है, कैलकुलेट करना है। बताइए कितना आ जाएगा, अब इनका कैलकुलेट करके बताइए कितना आ जाएगा। चलो तो पहले वाले का कितना आएगा, ट्वेंटी फोर थाउजेंड, ठीक है, पहले वाले का ट्वेंटी फोर थाउजेंड आएगा। सिमिलरली दूसरे वाले का बता दो कितना आएगा, बस इंटू करना है आपको, सिक्स से इसको मल्टीप्लाई करना है, बता दो कितना आएगा। पहले वाले का तो आ गया, दूसरे वाले का कितना आएगा, ट्वेंटी वन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड, ठीक है, ट्वेंटी वन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड आ गया। सिमिलरली तीसरे वाले का कितना आएगा बता दो, तीसरे वाले पार्टनर का कितना आएगा, फोर्टीन थाउजेंड फोर हंड्रेड, ठीक है, ओके। ये हमने क्या निकाल दिया, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल। अब इसको हम कहाँ पे लिखेंगे, जो हमने अभी टेबल बनाई है, दैट इज हमारी adjustment table. Interest on capital आपको पता ही है डेबिट साइड पे देते हैं, है ना, हर पार्टनर्स को डेबिट साइड पे देते हैं। तो हम क्या करना है, अब इंटरेस्ट ऑन कैपिटल जो गलती से दे दिया है हम उसको वापस ले रहे हैं। तो वापस भी लेंगे तो कहीं कहाँ पे लेंगे, जहाँ पे दिया था भाई, डेबिट साइड पे दिया था, तो अब डेबिट साइड से ही क्या कर लेंगे, वापस कर लेंगे। इस तरीके से याद रखोगे ना तो कभी कंफ्यूज नहीं होगे कि डेबिट करना है कि क्रेडिट करना है, ठीक है भाई, याद रखो इंटरेस्ट ऑन कैपिटल हम डेबिट साइड देते हैं, अब वापस ले रहे हैं तो वापस भी डेबिट साइड से ही लेंगे। कितना, पहले वाले का कितना आ गया था भाई, चौबीस हजार आया था, है ना। दूसरे वाले का कितना आया था, ट्वेंटी वन थाउजेंड फोर हंड्रेड। और तीसरे वाले का हमने कितना निकाला, एक बार चेक कर लेते हैं, twenty one six hundred, fourteen four hundred, ठीक है, ट्वेंटी वन सिक्स हंड्रेड है ये, एंड ट्वेंटी फोर, फिर भूल गई मैं, ट्वेंटी फोर एंड कितना था भाई, फोर्टीन फोर हंड्रेड, ठीक है, चलो फोर्टीन फोर हंड्रेड है, फोर्टीन फोर हंड्रेड, क्लियर। जो गलती से इंटरेस्ट ऑन कैपिटल दे दिया था हमने वापस ले लिया। अब क्वेश्चन में अगला क्या बोला है देख लो। क्वेश्चन में बोला है सैलरी के बारे में कहा है, सैलरी कहाँ गई भाई, ये हो गया आपका इंटरेस्ट ऑन कैपिटल। सैलरी के बारे में क्या बोला है कि जो सैलरी है, कहाँ गई भाई सैलरी, ये थर्टी फाइव हंड्रेड एक को और दूसरे वाले को कितनी फोर थाउजेंड दी है पर क्वार्टर, है ना, पर क्वार्टर। अब इसको निकालना है आपको साल भर की, तो मल्टीप्लाई बाय फोर कर दो, क्या कर दो, मल्टीप्लाई बाय फोर कर दो, यहीं पे कर दो, कितना थर्टी फाइव हंड्रेड दिया है तो मल्टीप्लाई बाय फोर और फोर थाउजेंड जो दिया है इसका मल्टीप्लाई बाय फोर कर दो, दोनों पार्टनर्स की सैलरी आ जाएगी। कर दो भाई मल्टीप्लाई, है ना, मल्टीप्लाई कर दो। और जो हमारा टेबल है वहां पे क्या दिखा दो, सैलरी। चलो यहाँ पे हम क्या दिखा देंगे, जो हमको सैलरी देनी है सैलरी दो पार्टनर्स को देनी है सैलरी, कौन से हैं वो दो पार्टनर्स? एन एंड क्यू, है ना, एन एंड क्यू, सिर्फ दो पार्टनर्स को, एन और क्यू को देनी है। तो बता दो कैलकुलेट करके कितनी आई सैलरी, बताइए। एन की कितनी आ रही है? फोर्टीन थाउजेंड आ रही है, ठीक है। तो फोर्टीन थाउजेंड हम कहाँ लिखते हैं? क्रेडिट साइड। चलो ग्रीन पेन ले लेती हूँ, है ना। चलिए फोर्टीन थाउजेंड क्रेडिट साइड क्यों लिखते हैं? क्योंकि प्रॉफिट एंड लॉस एप्रोप्रिएशन में हम सैलरी को डेबिट साइड पे शो करते हैं, यहाँ पे अपोजिट करना है इसलिए यहाँ पे क्रेडिट साइड शो कर रहे हैं। अब बताओ जो एन को देनी थी फोर्टीन थाउजेंड, क्यू को दे, कितनी देनी है बताओ? क्यू की सैलरी कितनी आ जाएगी? सिक्सटीन थाउजेंड। आपने मल्टीप्लाई बाय फोर किया होगा तो आपकी आई होगी सिक्सटीन थाउजेंड, हाँ फोर थाउजेंड थी तो फोर फोर था सिक्सटीन थाउजेंड आपकी आ गई। जो लास्ट वाला पार्टनर है उस बेचारे को तो देना ही नहीं है, कोई बात नहीं, इसको नहीं देते हैं। अब बता दो टोटल भाई, फर्म को बता दो, फर्म का कितना आ जाएगा टोटल, फर्म का क्रेडिट साइड पे कितना अमाउंट आएगा, तीनों को प्लस कर दो कितना आ जाएगा, सिक्सटी थाउजेंड आ जाएगा, ठीक है, सिक्सटी थाउजेंड। और यहाँ पे जो फर्म का खर्चा हो गया, आप देखो सैलरी दे दी, फर्म का खर्चा हो गया, मतलब डेबिट साइड पे कितना आएगा, दोनों को ऐड कर दो और बता दो डेबिट साइड पे कितना आ जाएगा, तीस हजार आ जाएगा, दोनों को ऐड कर दोगे, ठीक है भाई तीस हजार आ गया। अब अगला बताओ, अगला क्वेश्चन में क्या दिया है? अगला क्वेश्चन में कुछ भी नहीं दिया, बस सैलरी और इसको लेके बात कही थी। अब हमको प्रॉफिट को क्या करना है, ट्रांसफर करना है या प्रॉफिट को डिस्ट्रीब्यूट करना है। तो आप निकाल लो प्रॉफिट। देखो अभी हम पूरा ओवरऑल प्रॉफिट नहीं निकालेंगे, क्योंकि ओवरऑल क्यों नहीं निकालेंगे, क्योंकि हमने सिर्फ अभी पहले वाले साल की बात की है, अभी दूसरे साल का करना बाकी है। ये सिर्फ दो हज़ार सत्रह का चल रहा है, अभी दो हज़ार अठारह का भी करना है। तो अभी निकाल दो पहले जितना अभी प्रॉफिट आ रहा है फिलहाल के लिए। देखो ये साठ हजार है, ये तीस हजार है, बैलेंसिंग फिगर कहाँ आ रहा है, डेबिट साइड आ रहा है, है ना, डेबिट साइड आ रहा है, कितना आ रहा है, तीस हजार आएगा। बैलेंसिंग फिगर निकाल लो, इसको इसमें से माइन, इसको इसमें से क्या कर दो, माइनस कर दो, तीस हजार आ गया। अब तीस और तीस कितने हो गए, साठ, दोनों साइड इक्वल हो गए, बैलेंसिंग फिगर आ गया, प्रॉफिट आया क्योंकि डेबिट साइड है, ठीक है। अब इस प्रॉफिट को तीनों पार्टनर्स में डिस्ट्रीब्यूट कर दो भाइयों, जल्दी। प्रॉफिट को क्या कर दो, प्रॉफिट डिस्ट्रीब्यूट कर दो, ठीक है, प्रॉफिट को कर दो डिस्ट्रीब्यूट, वो दिया है प्रॉफिट। और तीनों पार्टनर्स का रेशो देख लो भाई, दो हज़ार सत्रह, दो हज़ार सत्रह का आपका ये वाला दिया है, ठीक है, ये दो हज़ार सत्रह का ना ऊपर हो गया है और अठारह का नीचे हो गया है, लेकिन आप इसको क्रॉस कर लेना, सत्रह वाला यहाँ पे दिया है, ठीक है, और जो अठारह वाला है मतलब अगले साल का जो प्रॉफिट शेयरिंग रेशो है वो ये वाला है, ठीक है, है ना, ऊपर नीचे हो गए हैं, लेकिन आप लोग ध्यान रखना जो सत्रह वाला है वो इस रेशो में डिवाइड होगा और जो अठारह वाला है वो इस रेशो में डिवाइड होगा। तो अभी हम पहले साल का कर रहे हैं, दो हज़ार सत्रह का कर रहे हैं, तो इस वाले रेशो में आपको क्या करना है, डिस्ट्रीब्यूट करना है। चलो ये वाले रेशो में कर दो, तीस हजार प्रॉफिट है, three two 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 one में डिस्ट्रीब्यूट कर दो। चलो ये तीस हजार प्रॉफिट दिया है आपका और इसको हम डिस्ट्रीब्यूट कर देते हैं। तीस हजार का जो प्रॉफिट है इसको आपको कितने रेशो में करना है? Three is to two is to one, three two and one. चलो अब करके बता दो और आपका आंसर आ जाएगा कितना। चलो ये आ गया कितना सिक्स, जो दूसरे वाले पार्टनर का है इसका हो जाएगा thirty thousand into two by six, और जो लास्ट वाला पार्टनर इसका आ जाएगा कितना thirty thousand into one by six. करिए अब इसको कैलकुलेट और बताइए इसका कितना आंसर आएगा। बताइए, तीनों पार्टनर्स का आपको निकालना है। सबसे पहले वाले पार्टनर का कितना आ जाएगा भाई, फिफ्टीन थाउजेंड आ जाएगा, ठीक है। पहले वाले पार्टनर का आ जाएगा आपका फिफ्टीन थाउजेंड। सिमिलरली दूसरे वाले पार्टनर का आपको निकालना है, टू बाय सिक्स करेंगे, कितना आ जाएगा इसका आप कैलकुलेट करोगे तो इसका आ जाएगा आपका टेन थाउजेंड, और लास्ट वाले पार्टनर का करोगे तो आपका कितना आ जाएगा फाइव थाउजेंड आ जाएगा। क्लियर, तीनों का प्रॉफिट आ गया। जो तीस हजार था वो हमने तीनों पार्टनर्स में डिस्ट्रीब्यूट कर दिया। किस रेशो में किया, two is to three is to one के रेशो में किया। अब लिख देते हैं इसको, प्रॉफिट को हम किस साइड देते हैं, क्रेडिट साइड पे। कितना है पंद्रह, दस और पांच, ठीक है। चलो प्रॉफिट को डिस्ट्रीब्यूट करेंगे हम, ठीक है। किस साइड करते हैं, क्रेडिट साइड पे फिफ्टीन थाउजेंड। फिर अगले वाले पार्टनर का आया था कितना दस हजार, और जो लास्ट वाला पार्टनर था इसका कितना आया था फाइव थाउजेंड, राइट। तीनों में डिस्ट्रीब्यूट हो गया। टोटल प्रॉफिट आपका तीस हजार, तीनों में हमने क्या कर दिया, डिस्ट्रीब्यूट कर दिया। ये तो हो गया पहला वाला केस, राइट, जो आपको फर्स्ट ईयर दिया था ये वाला फर्स्ट ईयर का ये वाला केस हो गया। अब आपको क्या करना है, सेकेंड ईयर, है ना, अभी दो हज़ार सत्रह का हो गया, अब दो हज़ार अठारह का करेंगे तो आपको क्या करना है, यहीं से कंटिन्यू करना है, ठीक है। जो आपका सेकेंड वाला ईयर है इसका आपको यहीं से कंटिन्यू करना है। तो हम सेम वही चीज हुई, सेम वही गलती हुई आपकी सेकेंड ईयर में भी यही गलती हुई, क्या इंटरेस्ट ऑन कैपिटल गलत दे दिया और सैलरी नहीं दी, तो सेम यही चीज करना है, ठीक है। बस अंतर कहाँ आ जाएगा, देखो प्रॉफिट भी इतना ही आएगा, है ना, दोनों चीजें सेम रहेंगी, प्रॉफिट भी इतना ही आएगा, लेकिन डिस्ट्रीब्यूट अलग अलग रेशो में होगा। अभी ये वाला तो किस रेशो में डिस्ट्रीब्यूट हुआ था बता दो जल्दी, ये वाला प्रॉफिट हमने किस रेशो में किया था, three is to two is to one में किया था ये वाला प्रॉफिट। बस अब जो नेक्स्ट वाला रहेगा वो दूसरे रेशो में जाएगा, तो इसको जल्दी से हम यहीं पे कैलकुलेट कर देते हैं। ये हमारा सेकेंड ईयर हो गया, ठीक है। चलो तो वही सेम चीज करनी है। सबसे पहले क्या करेंगे, interest, interest wrongly distributed, wrongly distributed, है ना, गलती से वही सेम इंटरेस्ट यही वापस ले लेंगे, है ना, यही का यही अमाउंट क्या करेंगे हम दोबारा से वापस ले लेंगे, क्योंकि सत्रह में भी दिया था तो वापस लिया, अब अठारह में भी दे दिया है तो वापस लेंगे वही डेबिट साइड। कितना आ जाएगा, सेम अमाउंट आपका आ जाएगा चौबीस, ठीक है, चौबीस हजार। सिमिलरली यहाँ पे कितना है आपका two one six double zero, then आपका कितना है डेबिट साइड पे one double four double zero, और टोटल आपका है साठ हजार, ठीक है। पहली चीज सेम वही, दूसरी जो सैलरी है ये भी सेम वही चीज है, इस साल भी आपने सैलरी नहीं दी, ठीक है, इस साल की भी आप सैलरी दोगे, सैलरी वही सेम अमाउंट कितना कितना देना है, दोनों ही पार्टनर को देना है, तीसरे को नहीं देना। कितना, फोर्टीन थाउजेंड, ठीक है, फोर्टीन थाउजेंड दूसरे वाले को देना है सिक्सटीन थाउजेंड और तीसरे वाले को नहीं देना, तो टोटल सैलरी आ गई आपकी कितनी, तीस हजार। सेम यही है ना, सेम यही। अब आपको क्या निकालना है, प्रॉफिट, जो क्या होगा, डिस्ट्रीब्यूट होगा। प्रॉफिट कितना डिस्ट्रीब्यूट होगा बता दो। सेम वही अमाउंट आएगा, सिक्सटी में से थर्टी माइनस करोगे बैलेंसिंग फिगर थर्टी आएगा। अब वो वाला जो आपका थर्टी अमाउंट आया है उसे आपको क्या करना है, डिस्ट्रीब्यूट करना है, लेकिन किस रेशो में, ये वाले रेशो में नहीं, आपका दूसरा रेशो दिया है। देखो दो हज़ार अठारह का ये दिया है, है ना, दो हज़ार अठारह का ये दिया है, ये जो है ये दो हज़ार अठारह का है, ठीक है, क्रॉस कर लेना, वो ऊपर नीचे हो गए हैं बट आप लोग समझ जाना, ठीक है। दो हज़ार अठारह का जो प्रॉफिट है वो five is to three to two में होगा डिस्ट्रीब्यूट, ठीक है, राइट। तो चलो इसको कर देते हैं हम यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूट। चलो अब ये टेबल तो हो गई है फुल, है ना, हम क्या करते हैं अब दूसरी टेबल ले आते हैं, ठीक है। चलो चलो तो ये आ गई हमारी दूसरी टेबल। अब हमको क्या करना है, जो प्रॉफिट है वो देखना है, तो प्रॉफिट डिस्ट्रीब्यूट करना है, right, profit distribution, clear. Profit वही अगेन मैंने बताया कितना, तीस हजार आया था, है ना, तीस हजार प्रॉफिट आया था आपका डेबिट साइड पे। अब इसको क्या कर दो, डिस्ट्रीब्यूट कर दो भाई, तीनों ही पार्टनर्स में क्या कर दो, डिस्ट्रीब्यूट कर दो। कौन से रेशो में करना है, क्वेश्चन में देख लो भाई, दो हज़ार अठारह का कितना दिया है, फाइव थ्री टू, ठीक है, फाइव थ्री टू टू, इस रेशो में करना है भाई, कर दो, है ना। अब तो कर ही दो जल्दी से तीस हजार को डिस्ट्रीब्यूट। चलो हमने अभी किया था, सेम इसी तरीके से करना है, है ना। अब किस रेशो में करना है, बस फर्क कितना आ जाएगा, फाइव, अच्छा फाइव में करना है ना, five three two two, right, five three two, ठीक है, फाइव थ्री एंड टू कर दो। अब इस वाले रेशो में कर दो, सेम यहीं पे कर दो चाहो तो, है ना, यहीं पे कर दो या नीचे कर लो, चलो ठीक है, एक बार दोबारा कैलकुलेट कर लेते हैं इसको। कितना करना है भाई, तीस हजार पे हमें करना है कितना, फाइव बाय कितना है भाई, five six seven eight nine ten, five by ten, ठीक है। चलो फटाफट कैलकुलेट करो भाई, सिंपल सी चीजें हैं, अब इसकी तो आपको प्रैक्टिस हो जानी चाहिए, है ना। सिमिलरली तीसरे वाले का कितना है, तीस हजार इंटू कितना है भाई, टू बाय टेन। चलो अब बता दो भाई कितना प्रॉफिट आ रहा है, फटाक से जरा कैंसिलेशन कर लो जरा, इधर बहुत सारी चीजें कैंसिल आउट हो जाएंगी। अब बता दो भाई, मल्टीप्लाई कर दो जल्दी से, फिफ्टीन थ्री से कितना हो जाएगा भाई, सॉरी फाइव थ्री से कितना हो जाएगा आपका, फिफ्टीन थाउजेंड आ जाएगा, ठीक है, पहले वाले का फिफ्टीन थाउजेंड आ गया, फिर थ्री थ्री ज़ा नाइन थाउजेंड आ जाएगा, और जो लास्ट वाला है टू थ्री ज़ा सिक्स थाउज़ेंड आ जाएगा। क्लियर? प्रॉफिट आ गया। क्या सभी का इतना ही आया? राइट, सभी ने यही किया। चलो अब इसको हम कहाँ शो कर देंगे? क्रेडिट साइड पे। चलो ले अब आ जाते हैं हमारी टेबल पे। ये टेबल तो हमारी फुल हो गई, ये आ गई हमारी दूसरी टेबल, ठीक है। क्रेडिट साइड पे दिखाएंगे हम लोग, क्योंकि प्रॉफिट को डेबिट साइड पे लेते हैं profit and loss appropriation account में, लेकिन यहाँ पे उल्टा करना है। वो चीज डेबिट में थी, यहाँ पे क्रेडिट में आ जाएगी। कितनी जस्ट अभी कैलकुलेट की, कितनी आई थी भाई? पंद्रह हजार है ना, हाँ पंद्रह हजार आई थी। चलो मेरा ग्रीन पेन, अरे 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 भाई रब नहीं होना, चलो ग्रीन वाला पेन ले लेती हूँ मैं। फिफ्टीन थाउजेंड आ गई थी। दूसरे वाले पार्टनर की कितनी आई थी? नाइन थाउजेंड आई थी। और जो हमारा तीसरा वाला पार्टनर था इसकी आ गई थी सिक्स थाउजेंड। और टोटल प्रॉफिट है हमारा थ्री थर्टी थाउजेंड। क्लियर, समझ में आ गया सबको? अब आपको क्या करना है, अब फाइनली आपको टोटल करना है, टोटलिंग। अब टोटलिंग कैसे करोगे? ये जो हमारा है ना एक और टेबल, ये इन सब बैलेंस को टोटल करोगे और इसको भी टोटल करोगे, ठीक है भाई। देखो अब मैं, मैंने आपको दूसरी टेबल में बताया, आपको एक के नीचे एक ही बनाना है, ठीक है। जो ये जो हमने प्रॉफिट डिस्ट्रीब्यूट किया ये उसके नीचे ही होगा, पर भाई मेरे पास तो जगह थी नहीं तो मुझे दूसरा वाला टेबल लेना पड़ा। लेकिन आप क्या करना है, इसके नीचे ही करना, तो आपका जल्दी से टोटल सब कुछ आ जाएगा। चलो फर्म का टोटल कर दो, ये साठ हजार, ये साठ हजार है ना, और बाद का टेबल के कितने हैं, कुछ भी नहीं है, है ना। तो यहाँ पे टोटल कितना आ जाएगा, एक लाख बीस हजार आ जाएगा। साठ हजार और साठ हजार कितना होता है, एक लाख बीस हजार, ठीक है, one lakh twenty thousand, right आ गया। अब इस साइड पे देखो कितना है, तीस हजार इस साइड पे, यहाँ पे तीस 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 कितना हो गया, तीस तीस तीस, चार बार तीस तीस हजार कितना हो गया, एक लाख बीस हजार हो गया, ठीक है। रिकॉर्ड कर दो यहाँ पे एक लाख बीस हजार, एक लाख बीस हजार, बैलेंस आ गया, दोनों साइड बराबर। अब दोनों पार्टनर्स, तीनों पार्टनर्स का, भाई पार्टनर कौन कौन थे जरा मैं यहाँ नाम लिख दूं, एन क्यू और आर, ठीक है, एन क्यू एंड आर, और ये है हमारी फर्म, ठीक है ना, ओके। अब कर लो आप क्या इनका टोटल, चलो वन बाय वन टोटल कर लेते हैं, फटाफट बता दो। अ, सबसे पहले आप आर का बताओ, सॉरी एन का, पहले वाले पार्टनर का बताओ, इस साइड का टोटल कितना आएगा, और जो हमने दूसरी साइड टेबल बनाई है ये कितना है देख लो, चौबीस चौबीस और इस साइड कुछ भी नहीं है, ठीक है। तो चौबीस और चौबीस कितने हो गए बता दो भाई, इसको हम रेड से ही ले लेते हैं, ठीक है। चलो चौबीस और चौबीस इस साइड कितने हो गए, फोर्टी एट थाउजेंड, ठीक है, लिख लो यहाँ पे फोर्टी एट थाउजेंड। ये क्या है, ये टोटल है ना, ये है हमारा टोटल। अब इस साइड का बता दो, चलो ये टेबल इधर उधर हो रही है हमारी, चलो fourteen thousand, fifteen thousand and fourteen thousand और फिफ्टीन थाउजेंड, इन चारों को ऐड कर दो, चारों को ऐड करो और बताओ मुझे कि कितना अमाउंट आएगा, बताइए। फिफ्टी एट थाउजेंड आएगा, ठीक है, फिफ्टी एट थाउजेंड, राइट। इसके बाद अगेन किसका करेंगे हम, जो हमारा ये है twenty one six hundred, twenty one six hundred and इस साइड कुछ भी नहीं है। तो दो बार 21,600 को यदि आप ऐड करोगे तो बताओ कितना बैलेंस आएगा, बताइए। 43,200 आ जाएगा, ठीक है। अब सिमिलरली इस साइड का करेंगे, जो आगे के बैलेंसेस थे बताइए उन सभी का करेंगे तो कितना आ जाएगा, 9,000 और ये 16, 10 एंड 16 सभी को करोगे तो कितना आएगा, 51,000 आ जाएगा, ठीक है। ओके, अब ये वाला जो पार्टनर है आपका, इसके दोनों साइड कर दो भाई ऐड, ये वाला भी कर दो, इधर तो 5,000 है ही, ये दोनों साइड को प्लस कर दो और इधर आपका 5,000 है ही, 5,000 और 6,000 कर दोगे इधर तो कितना आ जाएगा, 10,000, है ना। ये हो गया क्रेडिट साइड का। डेबिट साइड पे कितना आ रहा है बताओ, डेबिट साइड का इसका करोगे, अच्छा 5 और 6, हाँ ये आपका 11 हो जाएगा, 5 और 6 करोगे 11,000 हो जाएगा। और डेबिट साइड पे करोगे तो आपका कितना आ जाएगा, 28,800 आ जाएगा, ठीक है। चलो सब कुछ हमने क्या कर दिया, ऐड ऑन कर दिया। अब इसका क्या निकालोगे माय डियर स्टूडेंट्स, आप निकालोगे इसका नेट इफेक्ट। नेट इफेक्ट आपको निकालना है। नेट इफेक्ट कैसे निकलता है भाई, दोनों साइड जो भी, अ, कॉलम्स है हमारी हर एक पार्टनर की, क्रेडिट और डेबिट दोनों में से माइनस करना है आपको और बताना है जो अमाउंट लार्ज होगा वो आपका बैलेंस निकल के आएगा। कैसे करेंगे, चलो इन दोनों को माइनस करो, जो डेबिट और क्रेडिट में वैल्यूज दी हैं, ये आपका क्या है, ये आपका जीरो है, है ना। चलो करो, दोनों साइड के आइटम्स को माइनस करोगे तो कितना आएगा, इसको इसमें से माइनस करोगे भाई 10,000 आ रहा है, ठीक है, 10,000 है। वैल्यू कौन सी बड़ी है, ये वाली, इट मीन्स ये क्या है, क्रेडिट साइड की वैल्यू है, है ना, ये क्रेडिट है, ये डेबिट है। चलो मैं लिख देती हूँ क्रेडिट डेबिट, है ना। चलिए अब इन दोनों को माइनस करो भाई, इसमें समझ आ गया 10,000 है, ये वाली वैल्यू बड़ी है, इट मीन्स ये क्रेडिट बैलेंस है। अब इन दोनों को माइनस करो और नेट इफेक्ट निकाल लो। इन दोनों को माइनस करोगे, नेट इफेक्ट निकालोगे कितना आ जाएगा, 7800 आ जाएगा, ठीक है। 7800 वैल्यू कौन सी बड़ी है भाई, ये वाली, मींस क्रेडिट वाली वैल्यू बड़ी है, क्रेडिट साइड बैलेंस आ जाएगा। सिमिलरली लास्ट वाले पार्टनर का निकालो, कितना आएगा लास्ट वाले का, 17,800 आएगा। इन दोनों को, ये इन दोनों को माइनस करोगे कितना आ जाएगा, 17,800। कौन सी वैल्यू बड़ी है भाई, डेबिट वाली बड़ी है, है ना, ये आ गया डेबिट। और इस साइड तो दोनों है ही इक्वल, बारह, एक लाख बीस हजार, एक लाख बीस हजार आ गए आपके बैलेंसेस, हो गए पूरे एडजस्टमेंट टेबल बन गई, राइट, समझ में आ गई, बैलेंस आ गया। देखो ये क्रेडिट है, ये क्रेडिट और ये डेबिट बैलेंस। अब इसकी एडजस्टमेंट एंट्री होगी, समझ गए। अब क्या होगी, इसकी एडजस्टमेंट एंट्री होगी, टेबल समझ आ गई। चलो एक बार और देख लो, ये बनी, इसके नीचे ही आपको क्या करना है, कंटिन्यू करना है, कहाँ से, यहाँ से। चलो अब एंट्री कर लो। एंट्री क्या होगी देख लो भाई, डेबिट में कौन है, आर, आर का अकाउंट, भाई कौन सा अकाउंट है यहाँ देखो, फिक्स्ड कैपिटल है, मतलब चीजें कहाँ जाएंगी, पार्टनर के करेंट अकाउंट में, ठीक है, कहाँ जाएगी, करेंट अकाउंट में जाएगी। तो आर को क्या कर दो, आर के करेंट अकाउंट को debit to N and Q, ठीक है, आर को डेबिट करना है टू एन एंड क्यू, चलो कर देते हैं। चलिए आर को कर देते हैं हम, चलिए R current account debit balance है इसका, ठीक है, टू और दो कौन से पार्टनर है आर के बाद, एन और क्यू थे, ठीक है, N current account to Q current account, ठीक है, समझ गए कितना अमाउंट था, अमाउंट कितना आया था इन दोनों का, आई थिंक, uh, 17,800 है ना, 17,800 था। एन और क्यू का चेक कर लेते हैं, एन और क्यू का कितना आया था, देखो आर का है 17,800, एन का है 10,000 और इसका है 7,800। ओके, 10,000 एंड 7,800, ठीक है, चलो 10,000 एंड 7,800, क्लियर, एंट्री समझ आ गई, ये हो गई आपकी एंट्री। लास्ट में नरेशन लिखना है, ठीक है, लास्ट में जर्नल एंट्रीज में नरेशन भी लिखना होता है। ये आपकी एंट्री हो गई, क्या सबको समझ आई एडजस्टमेंट की एंट्री, क्लियर, टेबल समझ में आ गया कैसे क्या बनाया। अब क्या करो भाई, जल्दी से ले लो आप इसका स्क्रीनशॉट। पहले ये बनाई थी टेबल, चलो take the screenshot fast, done. चलो इसके नीचे से ही आपको कंटिन्यू करनी है ये वाली टेबल, डन। चलो अब हमने कुछ वर्किंग नोट्स भी किए थे, टेक द स्क्रीनशॉट, डन। इसके बाद जो प्रॉफिट डिस्ट्रीब्यूट, चलो ये प्रॉफिट डिस्ट्रीब्यूट किया था, done. And then last general entry, कौन सी एडजस्टमेंट एंट्री, डन। ले लिया सबने स्क्रीनशॉट, पक्का समझ आ गया ना क्वेश्चन? चलो बढ़िया, अब जल्दी से लाइक शेयर कर दो भाई। अब क्योंकि लास्ट वाला क्वेश्चन और ज्यादा इंपॉर्टेंट लेके आने वाली हूँ, जल्दी से लाइक शेयर कर दो फटाक से, सभी को लाइक शेयर करना है, करो, फिर मैं आपको नेक्स्ट क्वेश्चन करवाऊंगी। नेक्स्ट क्वेश्चन भी और आपका इंटरेस्टिंग होने वाला है, प्रीवियस ईयर का ही है भाई, सैंपल पेपर प्रीवियस ईयर के ही क्वेश्चंस मैं आपको लेकर करवा रही हूँ प्रैक्टिस। चलो आ जाइए, क्वेश्चन नंबर 5 आपका कंप्लीट होता है, राइट। लाइक शेयर कर दिया ना सबने, पक्का अगले क्वेश्चन पे मूव करूं, जल्दी से लाइक शेयर कर दो भाई, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इतनी मेहनत से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करा रही हूँ, इतनी मेहनत तो आपने भी नहीं करी होगी जितनी मैं बोर्ड पे लिख के कर रही हूँ आपके लिए, तो जल्दी से एक लाइक शेयर बनता है, चलो फटाफट कर दो। Question number 6, question number 6 आ गया आपका जो cbse सैंपल पेपर 2018 का है, मैं आपके लिए लेकर आई हूँ। क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर 6, the partner of a firm, तीन पार्टनर है, है ना, एक फर्म में तीन पार्टनर्स हैं आपके, क्या नाम है, आलिया, भानु एंड चांद, ठीक है, चांद, दो, अ, तीन पार्टनर, सपोज करो ए बी और सी तीन पार्टनर्स है, distributed the profit for the year and thirty first March 2017, कितना प्रॉफिट डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं, 80,000 इनका क्या है प्रॉफिट है, इन्होंने डिस्ट्रीब्यूट किया किस रेशो में, three two three to two के रेशो में, अस्सी हज़ार के प्रॉफिट को तीनों ने डिस्ट्रीब्यूट किया without providing the following adjustment. भाई इन्होंने ये एडजस्टमेंट ही नहीं दिए और पहले ही अस्सी हज़ार के प्रॉफिट को डिस्ट्रीब्यूट कर दिया। तो अब क्या करोगे, जो डिस्ट्रीब्यूट किया है पहले वो वापस लोगे, है ना। अब अस्सी हज़ार जो डिस्ट्रीब्यूट कर दिया है उसको पहले वापस लोगे, वापस लेने के बाद फिर क्या करोगे, ये जो एडजस्टमेंट है ये करोगे। क्या क्या एडजस्टमेंट है देखो, आलिया एंड चांद वर, हाँ Alia and Chand were entitled to a salary, दोनों को ए और सी को सैलरी मिल रही है फिफ्टीन थाउजेंड ईच पर मंथ, हर एक को पंद्रह हजार पर मंथ के हिसाब से मिल रही है, सॉरी पंद्रह सौ, ठीक है। फिर कह रहा है B was entitled for a commission, B को कमीशन मिल रहा है चार हजार का। भानु मतलब B and C had guarantee a minimum profit of thirty five thousand per annum to Alia. भाई ए जो पार्टनर है इसको गारंटी दी है, ए वाला जो पार्टनर है ना इसको गारंटी दी है, देखो ए वाला जो पार्टनर है इसको गारंटी दी है, किसने दी है, बी और सी ने गारंटी दी है कि भाई तुम्हारा जो प्रॉफिट रहेगा वो थर्टी फाइव थाउजेंड से कम नहीं होगा, थर्टी फाइव थाउजेंड तुम्हें मिलेगा ही मिलेगा, तो तुम्हें हम क्या देते हैं, गारंटी देते हैं, ठीक है। फिर क्या बोल रहा है ये, any deficiency to be borne equally by Bhanu and Chand, मतलब यदि कोई कमी, कोई डेफिशिएंसी आती है, आपको यदि पैंतीस हजार रुपए नहीं मिलते हैं, कोई कमी आएगी तो वो दोनों जो आपकी कमी रहेगी उसको कौन बियर करेगा, ये दोनों पार्टनर्स इक्वली बियर करेंगे, ठीक है, बराबर बराबर, कोई लड़ाई झगड़ा नहीं, जो भी कमी आएगी बी और सी इसको क्या करेंगे, पूरी करेंगे। Pass the necessary general entry for the book for the above adjustment in the books of the firm show working clearly. भाई वर्किंग नोट क्लियरली दिखाना है, एडजस्टमेंट करना है ये सारे, और फिर जो करेक्ट प्रॉफिट है वो भी ट्रांसफर करना है, और जो इसकी गारंटी है उसका भी थोड़ा ख्याल रखना है, इसको इसका गारंटी वाला अमाउंट देना है। क्वेश्चन क्लियर हो गया, बहुत सारी चीजें इस क्वेश्चन में एडजस्टमेंट की भी है, गारंटी की भी है, जो डेफिशिएंसी आएगी उसका भी कैलकुलेशन है, और बहुत सारी चीजें। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, काफी मजा आएगा, तो चलो जल्दी से सॉल्व कर लेते हैं। चलिए सबसे पहले क्या करेंगे डियर स्टूडेंट, जो एडजस्टमेंट टेबल है इसको बना लेंगे, ठीक है। आपको पता है हमने प्रॉफिट इनको गलती से दे दिया, अस्सी हजार को ही डिस्ट्रीब्यूट कर दिया, तो वो जो गलती से दे दिया पहले तो वो वापस ले लो, है ना, पहले तो वो क्या कर लो, वापस ले लो। क्या हो जाएगा ये, रॉन्गली प्रॉफिट डिस्ट्रीब्यूटेड। चलो थोड़ा सा पास पास लिख देती हूँ भाई, ठीक है, रॉन्गली, रॉन्गली प्रॉफिट डिस्ट्रीब्यूटेड, ठीक है ना। कितना डिस्ट्रीब्यूट कर दिया, देखो अस्सी हजार का profit three is to three is to two में कर दिया, तो निकाल लो पहले अस्सी हजार का three is to three is to two कितना हो जाएगा, पहले तो हम वो निकाल लेंगे। चलिए क्या है भाई, प्रॉफिट है ये, है ना, प्रॉफिट है, और जो रेशियो है लेट, लेट इट, क्या कर ले, इसको चेक कर लेते हैं, थ्री थ्री टू, ठीक है ना, प्रॉफिट है three by three by two के रेशो में डिस्ट्रीब्यूट करना है। जो प्रॉफिट दिया है आपको अस्सी हजार का दिया है, तीनों ही पार्टनर्स में क्या कर दो, डिस्ट्रीब्यूट करो, three three one six seven eight nine. चलो डिस्ट्रीब्यूट कर दो। अभी ये गलत वाले ही है ना। सिमिलरली दूसरे पार्टनर को भी दिया आपने अस्सी हज़ार में से थ्री बाय नाइन, इसको कैलकुलेट कर लो। और लास्ट वाले पार्टनर को भी दिया आपने अस्सी हज़ार में से टू बाय नाइन, निकाल दो भाई। चलो मेहनत कर लो थोड़ी सी, जरा कैलकुलेट करके मुझे बता दो कि कितना प्रॉफिट डिस्ट्रीब्यूट आ रहा है जो कि गलत है, है ना। रॉन्गली प्रॉफिट कितना डिस्ट्रीब्यूट हुआ है बताओ। तो जो पहला वाला है इसका कितना आ जाएगा भाई, देखो कैलकुलेट, देखो पहले तो कैंसिल आउट कर लो, ये हो जाएगा थ्री, ये हो जाएगा थ्री एंड ये हो जाएगा थ्री। अब थ्री को इससे आपको डिवाइड करना है, पहले वाले का आपका आ जाएगा आ, कितना आएगा भाई, देखो इसको डिवाइड करोगे तो थ्री थ्री जा है ना, कितना आ जाएगा ये वाला आपका प्रॉफिट रॉन्गली डिस्ट्रीब्यूटेड, ठीक है। आपका पहला आ जाएगा थर्टी थाउजेंड, ठीक है, पहला वाला प्रॉफिट आपका आ जाएगा थर्टी थाउजेंड। फिर आ जाएगा आपका दूसरे वाले का भी सेम वही वही रेशो है थ्री बाई नाइन, तो ये हो जाएगा आपका थर्टी थाउजेंड। एंड जो आपका लास्ट वाला पार्टनर है इसका कितना डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा बताइए। अच्छा ये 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 नहीं हटेगा, ये थ्री नहीं ये टू है, ठीक है, ये टू आपका एज इट इज रहेगा, ये नहीं जाएगा। चलो बताओ टू बाय नाइन कर दो इसको डिस्ट्रीब्यूट कर दो, इसको जल्दी से कैलकुलेट, कितना आएगा, ट्वेंटी थाउजेंड आ जाएगा, राइट, ठीक है। ये आ गया आपका twenty thousand, thirty and thirty, three three and two के रेशो में कर दिया, यही था ना, थ्री थ्री टू एंड आपका एटी थाउजेंड था, ठीक है। Okay three minus three, three plus इसको हमने किया थ्री, ठीक है, थ्री माइनस थ्री, ओके। चलो यही आ रहा है हमारा आंसर। प्रॉफिट को जब हम अस्सी हजार को डिस्ट्रीब्यूट करेंगे तो हमारा यही आंसर आ जाएगा। अब हम इस, हमें इसको क्या करना है, आ, हमें इसे टेबल में शो करना है, thirty thirty and twenty, right. कहाँ गई भाई हमारी टेबल, ये रही। रॉन्गली डिस्ट्रीब्यूट, चलो पहले तो यहाँ पार्टनर के नाम नहीं लिखे, नाम लिख देते हैं, क्या क्या नाम है, A B C and firm, है ना। ये है आपका डेबिट, ये क्रेडिट, डेबिट क्रेडिट, ठीक है। अकाउंट्स के स्टूडेंट्स को बस डेबिट, पर्टिकुलर डेट, अमाउंट, यही सब याद रहता होगा, ठीक है, यही सब याद रहता होगा, राइट। तो चलो ये हो गया क्या, प्रॉफिट रॉन्गली डिस्ट्रीब्यूटेड। कितना प्रॉफिट है जो हमने गल, गलत से डिस्ट्रीब्यूट कर दिया, उसको हम वापस क्या करेंगे, डेबिट साइड पे रिकॉर्ड करेंगे। कितना करेंगे, थर्टी थाउजेंड पहले वाले पार्टनर का, दूसरे वाले का भी वही सेम थर्टी थाउजेंड, तीसरे वाले का कितना था, twenty, ten thousand, right, three minus three six seven eight two, twenty thousand था। और टोटल फर्म का ये हो जाएगा क्रेडिट साइड पे कितना, अस्सी हजार। क्लियर, समझ आ गया। फर्म को टोटल मिल गए भाई, प्रॉफिट वापस आ गया, फर्म को क्रेडिट साइड पे क्या हो गया, थोड़ा पैसा मिल गया। कितना मिल गया, अस्सी हजार फर्म को वापस मिल गया। अब क्या करना है, देखो सबसे पहले जो सैलरी है भाई, आलिया को सैलरी मिल रही है, आलिया को और मतलब ए और सी को सैलरी मिल रही है पंद्रह हजार पर मंथ, तो कर दो मल्टीप्लाई, पंद्रह हजार पर मंथ है तो साल भर की कर दो मल्टीप्लाई बाय ट्वेल्व, निकाल दो कितनी आएगी बता दो जल्दी से, इसको कर दो कैलकुलेट, सैलरी कितनी आएगी बताइए। और सैलरी निकालेंगे तो बताइए कितनी आ जाएगी, बताइए। Alia and Chand were entitled to a salary of 15,000 each per month, right? दोनों को ही सैलरी मिल रही है। तो चलिए निकाल लेते हैं हम लोग, यहाँ पे शो कर देंगे हमारे टेबल में सैलरी। चलो आपने कैलकुलेट किया, हमने बोला था कितना 1500 को मल्टीप्लाई बाय 12 से कर रहा था, तो कितनी सैलरी आ रही है आपकी, 18,000 आ रही है, ठीक है, 18,000। चलो 18,000 की सैलरी क्या कर दो, रिकॉर्ड कर दो। किसको देनी है, बी को देनी है, तो बी के क्रेडिट साइड पे चली जाएगी सैलरी कितनी, 18,000 की। सिमिलरली सी को भी देनी है 18,000, वही सैलरी सी क्या है, क्रेडिट साइड पे भी रिकॉर्ड हो जाएगी। अब इसका टोटल, दोनों साइड का टोटल कर लो और फर्म के डेबिट साइड बताओ कितना अमाउंट आएगा। दोनों साइड को टोटल करोगे तो फर्म के साइड कितना अमाउंट आएगा, 36,000 आ जाएगा, ठीक है, डेबिट साइड में। क्लियर। चलो अब नेक्स्ट देखो क्या बोला है, सैलरी वाला काम हो गया। अब बोल रहा है Bhanu was entitled for a commission. अब जो भाई बी वाला पार्टनर है इसको कमीशन देना है कितना, 4000 का, ठीक है, इसको नोट डाउन कर लेते हैं। कमीशन किसको देना है, बी को देना है, कितना, 4000 देना है, ठीक है, 4000 दे दिया। फर्म के साइड एक एक्सपेंस हो जाएगा कितने का, 4000 का। क्लियर। चलो ये हो गई दूसरी चीज। अब अगला क्या बोला है, B and C had guarantee. हाँ अब चलो गारंटी वाली बात आ गई, मतलब प्रॉफिट में, अब प्रॉफिट में होगा ये गारंटी वाला काम, ठीक है। तो सबसे पहले तो प्रॉफिट आ कितना रहा है वो देख लो, प्रॉफिट कितना आ रहा है, चलो बैलेंस निकाल लो। ये कितना दिया 80,000, इस साइड का टोटल करो, जो आ रहा है उससे 80,000 में से माइनस कर दो, ठीक है, निकाल लो बैलेंस। इस साइड का तो आपका है कितना 80,000 है ना, उस साइड 80,000 है तो यहाँ पे भी इतना ही आना चाहिए, 80,000 ही आना चाहिए। इन दोनों को ऐड करो और 80,000 में से माइनस कर दो तो यहाँ आपका बैलेंसिंग अमाउंट आ जाएगा। करो 80,000 में से दोनों को ऐड करके आपको माइनस करना है, बताइए कितना अमाउंट आएगा, माइनस करेंगे तो बताइए 40,000 आ जाएगा, 40,000, ठीक है, चलो ठीक है, ये आ गया प्रॉफिट, क्योंकि डेबिट साइड में आया इट मीन्स ये क्या है, प्रॉफिट है, क्रेडिट में आता तो लॉस होता है ना। 80,000 में से हमने दोनों को ऐड किया, इसमें से माइनस किया तो 40,000 जो प्रॉफिट आया। अब आपको क्या करना है, ये जो प्रॉफिट है इसको करना है डिस्ट्रीब्यूट, प्रॉफिट डिस्ट्रीब्यूशन। चलो प्रॉफिट को डिस्ट्रीब्यूट करना है, लेकिन उससे पहले भाई, उससे पहले आपको क्वेश्चन में बोला है, क्या बोला है देखो, बी और सी ने गारंटी, देखो मैंने यहाँ बताया बी और सी ये जो दो पार्टनर्स हैं इन्होंने एक को गारंटी क्या दी है कि भाई आपका जो प्रॉफिट है ये कितना होगा, 35,000। देखो क्वेश्चन में दिया है 35,000 से कम का नहीं होगा, आपको गारंटी हमने दी है। तो आप कैसे निकालोगे जो प्रॉफिट दिया, देखो रेशो कितना दिया है, three, three is to three is to two का रेशो दिया है और प्रॉफिट हमने जस्ट अभी निकाला कितना आया 40,000। तो पहले आप इसको क्या करो, डिस्ट्रीब्यूट कर लो।
चालीस हजार जो आपका प्रॉफिट आया है, प्रॉफिट डिस्ट्रीब्यूशन, ठीक है, प्रॉफिट हमें किस रेशो में करना है, three by three by two. कितना आया प्रॉफिट, चालीस हजार का आया, ठीक है, चालीस हजार का आया। अब आपको तीनों पार्टनर्स में करना है, ए बी एंड सी, ठीक है। यदि आप ए का देखोगे चालीस हजार, ए का कितना है, थ्री है, ए को ही गारंटी दी है। देखो क्वेश्चन में गारंटी किसको मिली है, ए को गारंटी मिली है, ठीक है। वहां पे मैंने बताया बी और सी ने गारंटी किसको दी है, ए को। तो पहले ए का निकाल लो भाई कितना आ रहा है, ठीक है। चालीस हजार ए का है, थ्री बाय कितना हो गया ये, थ्री सिक्स सेवन एट है ना, नहीं ये हो गया आपका, हाँ एट हो गया। चलो अब निकाल लो ए वाले का कितना शेयर आएगा, बता दो ए वाले का कितना शेयर आएगा जब आप प्रॉफिट निकालोगे तो। टोटल प्रॉफिट आपको बताना है, थ्री बाय एट करोगे कितना आएगा, पंद्रह हजार, ठीक है, पंद्रह हजार आ जाएगा, आ गया पंद्रह हजार। सिमिलरली जो दूसरा पार्टनर है इसका भी निकाल लो, चालीस हजार इंटू थ्री बाय एट, और जो तीसरा वाला पार्टनर है इसका भी आ जाएगा चालीस हजार में कितना शेयर देना है, दो, that is two by eight. चलो अब बता दो दोनों का कितना आ रहा है, दोनों पार्टनर का बताओ। सेकेंड वाले का भी पंद्रह हजार आएगा, सेम वही थ्री बाय एट करना है तो इसका भी पंद्रह हजार आ जाएगा। और जो लास्ट वाला पार्टनर है इसका कितना आ जाएगा, दस हजार। क्लियर, यहाँ तक की कहानी समझ आ गई। अब देखो अब आएगा कहानी में ट्विस्ट। ट्विस्ट कहाँ आएगा भाई, ए वाला जो पार्टनर है इसको तो गारंटी मिली थी, कितने की गारंटी, देखो अब इसकी आ जाएगी क्या, डेफिशिएंसी। कैसे आएगी डेफिशिएंसी, देखो इसको तो गारंटी मिली थी कि भाई आपको हम कितना देंगे, थर्टी फाइव थाउजेंड तो प्रॉफिट आपको देंगे ही देंगे, लेकिन जब हमने देखा तो कितना आया, पंद्रह हजार आया, है ना। तो क्या हो गया भाई, कमी आ गई अब इसके पास प्रॉफिट की, है ना। माइनस कर दो भाई, देना इतना था, आए इसके पास पंद्रह हजार है, तो माइनस कर दो दोनों को और बताओ कितने की कमी आई। माइनस करोगे तो कितनी, बीस हजार आ जाएगी, ठीक है। बीस हजार की क्या आ गई, इसकी डेफिशिएंसी आ गई। अब क्वेश्चन में क्या बोला था, बीस हजार कौन देगा, अब ये जो बीस हजार है कौन देगा, बी एंड सी। ये देखो इसने गारंटी दी थी ए को, किसने, ए और बी ने। किस अमाउंट में गारंटी को कवर करेंगे, क्वेश्चन में बोला है इक्वली, बराबर, ठीक है। वो बीस हजार की जो कमी है इसको ये बराबर डिस्ट्रीब्यूट करेंगे, कौन, ए एंड नहीं, ए नहीं बी, बी एंड सी बराबर करेंगे, मतलब दस दस हजार बराबर करेंगे। समझ गए, कहानी समझ आ गई भाई। पंद्रह हजार इसको डिस्ट्रीब्यूशन में मिल रहे थे प्रॉफिट के, लेकिन इसका जो गारंटी थी वो थर्टी फाइव थाउजेंड की थी, तो हमने माइनस किया, बीस हजार आ गया। बीस हजार की जो डेफिशिएंसी आई, मतलब जो कमी निकल के आई, इसको क्या किया, बी और सी दोनों ने गारंटी दी थी तो भाई इनको तो प्रॉफिट देना ही पड़ेगा, तो इन्होंने बीस हजार को आधा आधा बांट लिया, दस हजार इन्होंने दिया, दस हजार इन्होंने दिया, और इनको फिर मिला के टोटल थर्टी फाइव थाउजेंड हम क्या करेंगे, दे देंगे, क्योंकि गारंटी है, ठीक है। अब इसको आप दिखाओगे कैसे, देखो कितना आया, पंद्रह पंद्रह और दस, ठीक है। अब इसको आप यहाँ कैसे दिखाओगे, हमारा जो प्रॉफिट एंड लॉस हमने जो एडजस्टमेंट किया है इसमें हम कहाँ कैसे दिखाएंगे, वो है चालीस हजार का प्रॉफिट। हमने ए को तो गारंटी दी थर्टी फाइव थाउजेंड की, लेकिन प्रॉफिट कितना डिस्ट्रीब्यूट हुआ, प्रॉफिट का जब हमने शेयर निकाला तो पंद्रह हजार हुआ, ठीक है। इसको लिख लेते हैं पंद्रह हजार कहाँ पे, क्रेडिट साइड, पंद्रह हजार इसको अभी शेयर मिला। फिर बी को कितना शेयर मिला, बी को भी पंद्रह हजार मिला, और सी को कितना शेयर मिला, टेन थाउजेंड का शेयर मिला। ये अभी हमने जस्ट कैलकुलेट किया, पंद्रह पंद्रह दस हजार, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, जो डेफिशिएंसी है, डेफिशिएंसी कितनी हुई, डेफिशिएंसी किसको हुई भाई, ए को डेफिशिएंसी हुई, क्योंकि थर्टी फाइव थाउजेंड देने थे लेकिन अभी सिर्फ पंद्रह हजार मिले, तो डेफिशिएंसी कौन इसकी करेगा, deficiency borne by A and not, not A, B and C. B और सी क्या करेंगे, डेफिशिएंसी को बियर करेंगे किस रेशो में, वन इस टू वन के रेशो में। तो यदि आप डेफिशिएंसी को बॉर्न कर रहे हो इट मीन्स फिफ्टीन थाउजेंड थे, अब इसको कितने देने पड़ेंगे, बीस हज़ार और देने पड़ेंगे, तो इसको हमने और दे दिए कितने, बीस हज़ार, ठीक है। लेकिन अब इनके जो पंद्रह हज़ार थे इसमें से दस हज़ार चले जाएंगे, क्योंकि ये दोनों को अब दस दस हज़ार देना है, तो इनके दस हज़ार चले जाएंगे, मतलब डेबिट साइड से जाएंगे भाई, क्रेडिट में तो इनको जो मिल रहा है वो, वो हम रिकॉर्ड करते हैं। दस हज़ार तो इनके पास से जा रहे हैं, तो हम इसको यहाँ पे रिकॉर्ड कर देंगे दस हज़ार इनके डेबिट साइड में। सिमिलरली सी भी दस हज़ार देगा, तो इसको भी हम कहाँ रिकॉर्ड कर देंगे, इसके डेबिट साइड में। क्लियर। अभी जो अस्सी अस्सी हज़ार में टोटल किया इसको थोड़ा सा नीचे करना पड़ेगा, शिफ्ट कर देते हैं हम थोड़ा सा अस्सी अस्सी हज़ार का टोटल इधर पे, ठीक है, अस्सी हजार एंड अस्सी हजार। क्लियर, समझ गए, कहानी समझ गए, क्लियर। जो भी डेफिशिएंसी थी उसको हमने क्या कर दी, कवर कर दी भाई, इसको बीस हजार देके इसकी थर्टी फाइव थाउजेंड पूरे कर दिए, और इनको जो पंद्रह हजार था उसमें से इन्हें दस हजार दे दिए, किसको दिए, ए को दे दिए। इन्होंने भी जो भी कमाया था उसमें से दस हजार इन्होंने भी दे दिया, किसको दे दिया, ए को दे दिया। क्लियर। अब क्वेश्चन में और कुछ बोला है क्या, कुछ भी नहीं बोला, सारी चीजें हमने कर ली हैं, ठीक है। सैलरी दे दी हमने किसको, आलिया और चांद, ए और सी को सैलरी भी दे दी, ठीक है, सैलरी भी दी थी हमने ए और सी। अच्छा ए को सैलरी नहीं दी क्या हमने, हमने बी और सी को दे दी, चलो हमने थोड़ा सा उल्टा कर दिया। सैलरी देखो क्वेश्चन में किसको दी थी सैलरी, ए और सी को बोली थी, राइट, ठीक है, कोई बात नहीं, हमने बी और सी को दे दी, तो बी को नहीं देनी थी, ए, ए को देनी थी, चलो कोई दिक्कत नहीं, हम इसको यहाँ से हटा देते हैं। बी को, भाई बी को आपको कोई सैलरी नहीं मिलनी थी, सैलरी किसको देनी थी, ए को देनी थी, है ना, तो ए को ए को दे देंगे, कोई दिक्कत नहीं है। अठारह हजार किसको दे देंगे, ए को दे देंगे। क्लियर, यहाँ तक की कहानी अब समझ में आ गई है ना, और तो कुछ गड़बड़ नहीं है ना। सैलरी ए और सी को देनी थी, हमने पहले बी को दे दी थी, डोंट वरी, बी को हम नहीं देंगे, ए को देंगे क्योंकि ए और सी को देनी थी, ठीक है। सारी चीजें हो गई, कैलकुलेट कर लो, इस तरफ का इस तरफ का कर लिया, अब इन दोनों साइड का कैलकुलेट कर लो, यहाँ कितना है भाई तीस हजार, क्रेडिट साइड का और कैलकुलेट कर लो, टोटल बता दो अब कितना आएगा, बताओ टोटल बता दो आप, टोटल निकालना है तो देखो इस साइड तो आपका है तीस हजार ये है आपका क्या, तीस हजार, और उस साइड का करोगे तो कितना आ जाएगा बताइए, उस साइड का करोगे तो कितना आएगा, फिफ्टी थ्री थाउजेंड आ जाएगा। क्लियर। सिमिलरली तीस हजार और दस हजार कितने हो गए आपके, चालीस हजार, और ये आपके फिफ्टीन थाउजेंड एंड आपका फोर थाउजेंड कितना हो जाएगा, नाइनटीन थाउजेंड, ठीक है। फिर ट्वेंटी एंड टेन, टेन थाउजेंड आपका हो जाएगा थर्टी थाउजेंड, और आपका एटीन थाउजेंड एंड टेन थाउजेंड कितना हो जाएगा, ट्वेंटी एट थाउजेंड। क्लियर। ये दोनों तो कोई इफेक्ट नहीं। अब इनका नेट इफेक्ट निकाल लो आप, ठीक है, दोनों का क्या निकाल लो आप, नेट इफेक्ट आपको निकालना है। बताइए इन दोनों को माइनस कर दो, बताइए इन दोनों को माइनस करोगे कितना आएगा, ट्वेंटी थ्री थाउजेंड आ जाएगा, ट्वेंटी थ्री थाउजेंड आ जाएगा। बड़ी डिजिट कहाँ पर दी है, बड़ा अमाउंट आपको क्रेडिट साइड दिया, इट मीन्स ये क्या है, ये आपका क्रेडिट बैलेंस है। अब इन दोनों को माइनस करो, फोर्टी थाउजेंड और नाइनटीन थाउजेंड को माइनस करो, कितना आएगा, ट्वेंटी वन थाउजेंड आ जाएगा, ट्वेंटी वन थाउजेंड आएगा। बड़ी डिजिट कहाँ है भाई, चालीस हजार, डेबिट साइड, डेबिट साइड की आपकी बड़ी डिजिट है। On the other hand C का करो भाई, तीस हजार और अट्ठाईस हजार को माइनस करोगे भाई दो हजार आएगा, ठीक है, दो हजार आएगा। बड़ी डिजिट आपकी डेबिट साइड की है, तो ये आपका डेबिट साइड पे रिकॉर्ड हो जाएगा। अब क्या कर दो, समझ आ गई, नेट इफेक्ट निकाल लिया, टोटल निकाल लिया और नेट इफेक्ट भी निकाल लिया, ठीक है ना। अब क्या करेंगे, पास, अ, एडजस्टमेंट एंट्री करेंगे, राइट। एडजस्टमेंट एंट्री कैसे करते हैं, देखो डेबिट किस किस का आया है, बी और सी का डेबिट बैलेंस है, है ना, इक्कीस और बीस कितना हो जाएगा भाई, इक्कीस बाईस तेईस हो जाएगा, ये तेईस हजार बैलेंस हो जाएगा, ठीक है। तो डेबिट डेबिट वाले कौन का है, बी और सी, बी और सी को कर दो डेबिट और ए को क्या कर दो, क्रेडिट कर दो। क्लियर, समझ में आ गया। चलो अब कर देते हैं जनरल एंट्री। चलो बहुत बड़ा काम हो जाता है ना, टेबल बन जाता है तो ऐसा लगता है टेबल बन गया, आंसर आ गया, सुकून, बैलेंस आ गया, आंसर आ गया, मतलब बहुत बड़ा काम हो गया। चलो B, B's capital, B capital account, C's capital account, debit करना है, इन दोनों का डेबिट बैलेंस आया है, to A's capital account. Clear. Amount कितना दिया है भाई इसका, हमने देखा कितना दिया था, ट्वेंटी थ्री थाउजेंड दिया था। एक बार क्रॉस चेक कर लो भाई, गलतियां हो जाती हैं। लेट्स चेक इट गाइस, कितना आया है, ट्वेंटी थ्री थाउजेंड है ना, ये ट्वेंटी थ्री मैंने हंड्रेड लिख दिया शायद, ट्वेंटी थ्री थाउजेंड आएगा ना, इसमें से माइनस करोगे ये ट्वेंटी थ्री थाउजेंड। रुको अच्छे से ही लिख देती हूँ मिटा के, टू थ्री जीरो, ट्वेंटी थ्री थाउजेंड। फिर जो बी है उसका ट्वेंटी वन एंड टू, ठीक है। चलो ट्वेंटी वन एंड टू थाउजेंड, चलिए इसको लिख देते हैं ट्वेंटी थ्री थाउज़ेंड और जो बी है इसका कितना है? ट्वेंटी वन चलो पेन का कलर बदल लेते हैं, आ जाएगा ट्वेंटी वन थाउज़ेंड और इसका आ जाएगा टू थाउज़ेंड दोनों को ऐड करोगे ट्वेंटी थ्री आपका टोटल आ गया। क्लियर समझ आ गई भाई, ये है आपकी balance sheet not balance sheet ये है आपकी एडजस्टमेंट एंट्री राइट एडजस्टमेंट की general entry A B capital account C capital account debit किया ए के कैपिटल अकाउंट में। क्लियर समझ आ गया? अमाउंट हमने लिख दिया है। क्लियर समझ आ गया? यही होती है भाई, इसी तरीके से होते हैं क्वेश्चन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था मोस्ट इंपॉर्टेंट था भाई प्रीवियस सैंपल पेपर का था। चलो, अब ले लो इसका स्क्रीनशॉट फटाफट से। पहली वाली टेबल चलो, इसकी शायद एक ही टेबल है। हाँ चलो टेक द स्क्रीनशॉट डन ले लिया। चलो, अब क्या लेना है आपको? जो हमने वर्किंग नोट किया। डन ओके आफ्टर दैट इसका भी ले लीजिए। डेफिशिएंसी वाला। Done and then finally most important हमारी एडजस्टमेंट एंट्री क्लियर समझ आया? So my dear students lengthy question थे I know बहुत सारे स्टूडेंट्स को लगेंगे माय गॉड क्वेश्चन खत्म ही नहीं हो रहा है। But my dear students accounts में ऐसे ही क्वेश्चंस होते हैं लेंदी वाले, लेकिन जो क्वेश्चन थे मोस्ट इंपॉर्टेंट थे। आई होप आपको समझ में आए होंगे सारे क्वेश्चन हमने किए प्रीवियस क्लास में भी इंपॉर्टेंट वाले किए थे। तो ये दोनों जो आपके पार्ट में मैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेकर आई थी, इनको स्किप मत करना। अभी और दोबारा इनको ना प्रैक्टिस करना। ये आपका होमवर्क है, एक बार और इन सभी क्वेश्चन को क्या करना है, आपको रिवाइज करना है। ठीक है? दोबारा से रिवाइज कर लेना तो और अच्छे से ना क्लियरिटी आ जाएगी, क्योंकि भाई क्वेश्चन का पैटर्न समझ में आ गया, इसी टाइप के क्वेश्चंस आते हैं। तो अभी और अच्छे से क्लियरिटी करना, दोबारा से कॉन्सेप्ट को रिवाइज कर लेना, एक बार और चाहो तो क्वेश्चन को सॉल्व कर लेना। और यदि कोई डाउट हो तो नो प्रॉब्लम कमेंट सेशन में आप अपना डाउट पूछ लेना, कोई समस्या नहीं है, मैं आपका रिप्लाई जरूर करूंगी, ठीक है? डाउट पूछ लिया करो, जो भी हो, जो भी समस्या है भाई, देखो क्वेश्चन है अकाउंट्स के डाउट तो होते ही हैं, तो आप बस कमेंट सेशन में डाउट कर दिया, अपना जो भी डाउट है उसको लिख दिया करो, मैं आपका हंड्रेड परसेंट रिप्लाई करूंगी डाउट्स का, ठीक है? लेकिन सिर्फ डाउट्स पूछना, राइट? चलो तो डियर स्टूडेंट्स, ये थी हमारी आज की क्लास। आई थिंक इतने ही क्वेश्चंस थे हमारे मोस्ट इंपॉर्टेंट वाले, सॉल्व करते करते मजा बहुत आया, आई होप आपको भी मजा आया होगा। तो डियर स्टूडेंट्स, अभी हम और भी नए क्वेश्चंस और भी करेंगे और भी नए कॉन्सेप्ट्स को पढ़ेंगे। डेली क्लासेस में बस आपको जुड़े रहना है Magnet Brains के साथ, डेली टाइम से आपको क्लासेस अटेंड करनी है। Magnet Brains एक ऐसा प्लेटफॉर्म है माय डियर स्टूडेंट जो आपको free and quality education provide करता है। और यदि आप इंग्लिश मीडियम स्टूडेंट्स हैं तो केजी से लेकर class 12 तक के सारे कोर्स मिल जाएंगे, लेकिन यदि आप हिंदी मीडियम के स्टूडेंट्स हैं तो भी आपको सिक्स्थ से लेकर ट्वेल्थ तक के सारे कोर्सेज बिल्कुल फ्री मिलेंगे। cbse बोर्ड के कोर्सेज और अदर स्टेट बोर्ड के कोर्सेज भी हम आपको प्रोवाइड कराते हैं, जैसे कि दिल्ली, बिहार, यूपी, एमपी, राजस्थान बोर्ड, वैदिक मैथ्स या स्पोकन इंग्लिश के कोर्सेज आपको फ्री ऑफ कॉस्ट में हम प्रोवाइड कराते हैं। क्रैश कोर्स भी हम आपको रिविजन के लिए प्रोवाइड करते हैं।
E-books या E-Notes का आपको बेनिफिट लेना है तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, आप वहां जाके चेक कर सकते हैं। हमारे कोर्सेज देखने के लिए यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर एक बार जाके विजिट करें, वहां से आप हमारे कोर्स देख सकते हैं। मोबाइल एप्लीकेशन डाउनलोड करें या फिर डायरेक्टली हमारी वेबसाइट पर जाकर भी आप हमारे कोर्सेज को देख सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। जो हमारे बाकी के सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है जैसे YouTube, Facebook, Insta, WhatsApp, Twitter, WhatsApp, हर जगह जाके हमें फॉलो जरूर करना। वीडियो अच्छी लगे, क्लास अच्छी पसंद आई हो, क्वेश्चन करने में मजा आया तो लाइक शेयर जरूर करें। मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में। Till that take care and keep learning.